हेलो एवरीवन, स्वागत है pw only ias में चैप्टर नंबर ट्वेंटी। बधाई हो the prime minister. Prime minister ji का ये चैप्टर है और इसमें हम देखेंगे कि जो सरकार के जो मुखिया हैं, अभी हमने पढ़ा राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति, अब हम पढ़ेंगे ये लोग जिनकी एडवाइस सुनते हैं वो असल में कौन है, जिनके पास डिफैक्टो पावर है। यहां, यहां लाई करती है हमारी डेमोक्रेसी की सारी सीट की जो एक्चुअल पावर है, डिसीजन लेने वाली बॉडी। डिसीजन लिया जाता है राष्ट्रपति जी के नाम पे, पर राष्ट्रपति को जो सलाह देते हैं वो हैं ये साहब, यानी कि हमारे प्रधानमंत्री। और जैसा कि हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी कहते हैं, प्रधान सेवक, हम प्राइम सर्वेंट हैं, ना कि हम Prime Minister हैं। नाउ क्वेश्चंस आए हैं काफी सारे, लास्ट में देखेंगे। शुरू करते हैं अपनी कहानी वापस, कमिंग बैक टू हमारा लोकतंत्र का मंदिर, that is the parliament. Parliament के दो हिस्से, लोकसभा और राज्यसभा। सॉरी उल्टा बोल दिया मैंने, लोकसभा और राज्यसभा। अब हम जानते हैं कि जो देश की जो अवाम है ये चुनती है हमारे देश के सारे रिप्रेजेंटेटिव, जो हमको और आपको जाके रिप्रेजेंट करते हैं लोकसभा में। ये सारे के सारे लोग यहां बैठेंगे, ग्रीन कारपेट पर बैठेंगे और इनको हम बोलते हैं मेंबर्स ऑफ लोकसभा, कि आप हो लोकसभा के मेंबर और आप सब लोग मिलके अपने आप ये तय करो कि आप में से मेजोरिटी किसकी है, कौन सरकार बना सकता है, उस सरकार का मुखिया कौन होगा। अब यही बात फिर आगे आती है कि साहब जो मुखिया होगा वो जाके अपना दिखाएगा अपना ये भाई अपना जलवा, अपनी जो, जो इनकी मेजोरिटी आएगी। लोकसभा में इतनी सारी पार्टियां हैं, ये तो बहुत कम है, और भी ज्यादा हैं। आप देख रहे हो BJP, communist party, Congress, AAP party, NCP, TMC, सब तमाम दुनिया भर की पार्टीज हैं, बहुत सारी पार्टीज हैं। अब आर्टिकल 75 कहता है कि राष्ट्रपति जी हमारे अपॉइंट करेंगे Prime Minister को, जो लीडर होगा मेजॉरिटी पार्टी का इन लोकसभा। साफ बात है, हमने देख लिया कि ये 2019 की लोकसभा है, इसमें एक पूरा मेजॉरिटी सेक्शन है जो केसरिया है, दैट मींस वो बीजेपी पार्टी का है। तो काफी हद तक हम देख पा रहे हैं कि हां एक पार्टी की बहुमत है। अब ये पार्टी जिस भी नेता को अपना मुखिया मानती है, ये पार्टी जिस भी नेता को कहेगी कि हां साहब ये हमारा लीडर है, हम इनकी बात सुनेंगे, तो राष्ट्रपति जी कहेंगे अच्छा आप इनके लीडर बन रहे हो, क्या आप सरकार बनाओगे मेरे नाम पे? ये बोलेंगे हां बना लूंगा। तो बोलेंगे अच्छा आप बनाओ और सरकार पहले अपनी प्रूव करके दिखाओ आपकी मेजोर, आपके पास मेजोरिटी है कि नहीं। तो इनको फिर अगर हमने लीडर चुना, that is the PM Modi, तो पीएम मोदी जी को जब इलेक्शन हुए होंगे 2019 के, फिर इसके बाद इनको लोकसभा में जाके सबसे पहली बात तो ये दिखाना है कि साहब मेरे पास मेजोरिटी है।
और मेरे पास ये 542 ये जो सीटें हैं, क्योंकि इसमें दिख रहा है कि एक जगह पे पोल नहीं हो पाया था, poll was cancelled in one constituency. पता है आपको 2019 में एक सीट पे चुनाव नहीं हो पाया था, मुश्किल हालात थे। सो ओनली 542 सीट्स वर इलेक्टेड। साफ बात है, क्या करें जब एक जहां जहां चुनाव नहीं हो पाया वहां से जीतेगा कौन फिर? तो इन्होंने फिर 2019 में जब इलेक्शंस के बाद पहली बार जब शपथ ली, उसके बाद जब ये वापस गए लोकसभा में और इन्होंने जाके अपना अपना दिया फ्लोर टेस्ट। फ्लोर टेस्ट में इनके पास थी मेजॉरिटी, खूब मेजॉरिटी, बढ़िया मेजॉरिटी। अब इसके बाद इस मेजॉरिटी के बाद इन्होंने राष्ट्रपति जी को बता दिया, देखो साहब मेजॉरिटी है ना, अब सरकार बना रहा हूं मैं, अब मैं सरकार चलाऊंगा, अब मेरी सरकार में मेरे मंत्री दल में ये मंत्री ये लेंगे, ये वाला ये वाले ये वाले जो मिनिस्टर होंगे ये वाला पोर्टफोलियो संभालेंगे, ये डिफेंस होंगे, ये होम मिनिस्ट्री होगी, ये ये होगी, सब कुछ होगी, ठीक है। तो फिर इन्होंने ऐसे अपनी मेजॉरिटी प्रूव करके दिखाई होगी। ये है, आपको दिख रहा है जो ऑरेंज है वो है 303 सीटें जो बीजेपी पार्टी की है अपनी। अब फिर इसके बाद आती है एनडीए, जो बीजेपी और बाकी दलों का जो गठबंधन है उसको हम कहते हैं नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, एनडीए। अब एनडीए प्लस बीजेपी, तो इन्होंने अपनी सिद्ध कर ली यहां तक, ये मेजॉरिटी है पूरी। आपको समझ में आ गई बात, कितनी अच्छी मेजॉरिटी है ये। Now this NDA party can claim majority, और जो हम सरकार कहते हैं वो बीजेपी सरकार नहीं कहना चाहिए, उसको बोलना चाहिए एनडीए सरकार, क्योंकि इन लोगों ने मिलके मेजॉरिटी प्रूव करी है लोकसभा में, खाली बीजेपी ने अकेले नहीं की है। नाउ इसके बाद आएगा हमारा Congress, other UPA parties. UPA माने जो कांग्रेस के साथ वाले दल थे 2004 से लेकर 2014 तक। तो इन लोगों के पास मेजॉरिटी नहीं है, क्या करें? ये बावन सीटों पर हैं, ये 33 सीटों पर हैं, और बाकी 108 हैं अदर पार्टी, जिसमें छोटे मोटे पार्टीज के होंगे नेता, या ऐसे होंगे जो इंडिविजुअल जीत के आ गए, इंडिपेंडेंट, किसी पार्टी के किसी पार्टी के आ, किसी पार्टी जरूरत नहीं पड़ी उन्हें। तो ये लोग थे। अब ऐसे हमारी सरकार चुनी गई और ऐसे हमारे अभी इस समय सरकार फंक्शन कर रही है। नाउ राष्ट्रपति जी के पास दो दो जगहों पे ऐसा होता है कि उनके पास पावर होती है अपना डिस्क्रेशन यूज करने की, अपना विवेक यूज करने की। डिस्क्रेशन मींस विवेक, मतलब अपने मन से फिर वो सोच सकते हैं कि क्या मैं ये करूं, क्योंकि जहां तक हमें पता है भाई राष्ट्रपति जी तो वही करते हैं जो उनसे उनका काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कहता है, पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ही अगर परेशान हो तब क्या करें? तब राष्ट्रपति जी के पास ऑप्शन है कि वो अपने विवेक का इस्तेमाल करें। फिर राष्ट्रपति जी का जो सचिवालय होगा, जो राष्ट्रपति जो राष्ट्रपति भवन का जो ऑफिस होगा, यानी कि आप जैसे फ्यूचर ऑफिसर्स जो बहुत सीनियर लेवल पर जाके राष्ट्रपति जी का हेल्प करेंगे उनके काम रन करने में, तो आप लोग बताओगे कि सर देखो यहां पे हो गई है इस समय हंग पार्लियामेंट, यहां इस समय पार्लियामेंट अटक गई है, इस समय कोई पार्टी मेजोरिटी प्रूव नहीं कर पा रही है, क्या करें? देखो सब बट बटा गए हैं, कोई पार्टी 50 परसेंट से ऊपर क्रॉस दिखाई नहीं पा रही मेजोरिटी, कैसे करोगे, किसको बनाओगे मुखिया? तब ऐसे में राष्ट्रपति जी कह सकते हैं कि अब मैं अपना विवेक यूज करूंगा, अब मैं अपना मन का अब मैं अपना मन का करूंगा, मैं किसी एक को पीएम बना के देखता हूं कि वो बना सकता है कि नहीं मेजोरिटी। दूसरे केस में अगर पीएम की सडनली डेथ हो जाए, अगर Prime Minister ऑफिस में है और ऑफिस सरकार चल रही है, सब कुछ हो रहा है, लेकिन कोई ऐसा दुखद त्रासदी हो जाए जिसकी वजह से प्रधानमंत्री की मृत्यु हो जाए। हमें पता है 1980s में जब Prime Minister इंदिरा जी की डेथ हो गई थी तो उसके बाद Prime Minister की सीट खाली हो गई थी। फिर राष्ट्रपति जी को अपना विवेक का यूज करते हुए उन्होंने नॉर्मल प्रेसिडेंस, जो नॉर्मल तरीका था कि सबसे सीनियर मोस्ट मिनिस्टर को उठा लिया, उनको बोला कि साहब आप बन जाओ उस समय एक्टिंग पीएम जब तक कि भाई जब तक कि पार्टी दोबारा से पीएम ना चुने। उन्होंने वो उस समय तरीका नहीं चुना था। तो ज्ञानी जैल सिंह जी थे पीएम, और उन्होंने क्या किया, उन्होंने राजीव गांधी जी को बोला कि आप पीएम हो। अब राजीव गांधी जी उस समय एमपी भी नहीं है, तो उनको एमपी बनना पड़ेगा छह महीने के अंदर, ठीक है, वो बने भी हैं बाद में एमपी। नाउ ये ऐसे दो पॉइंट हो सकते हैं, अभी इनको आगे पढ़ते हैं। क्या है पॉइंट? पॉइंट ऐसा है, जब किसी पार्टी के पास कोई क्लियर मेजोरिटी ना हो लोकसभा में, हंग पार्लियामेंट है, हंग असेंबली है, अटके हुए हैं सबके सब, सबके सब खड़े एक दूसरे का मुंह देख रहे हैं कि कौन मेजोरिटी बना सकता है, कौन आपस में हाथ मिला सकता है, नहीं बना पा रहे। तब ऐसे में क्या होगा, जैसे हमारे राष्ट्रपति श्री नीलम संजीवा रेड्डी जी ने किया था। इन्होंने बोला 1979 में कि चरण सिंह जी सुनिए, क्या ऐसा हो सकता है कि मैं आपको पीएम बना दूं और आप अपना गठबंधन दिखा दो मुझे, आप प्रूव कर दो मेजोरिटी। इन्होंने कहा हो जाएगा, ठीक है, डन। तो ऐसे केस में क्या हुआ कि 1979 में राष्ट्रपति जी ने चौधरी चरण सिंह जी को कोएलिशन लीडर बना दिया और उनको बोला कि अब आप पीएम हो, पहले मुझे फ्लोर टेस्ट करके दिखाओ, पहले मुझे मेजोरिटी दिखाओ। यहां पे प्रेसिडेंट ने यूज किया अपना अपना पर्सनल डिस्क्रेशन, ये तार आ गया, हाँ, अपना personal discretion in the selection and appointment of the Prime Minister. दोनों वर्ड अलग अलग हैं। राष्ट्रपति ने पहले चुना कि कौन बनेगा पीएम, फिर उन्होंने उसको पीएम बनाया। दो वर्ड अलग अलग हैं, दोनों के अलग अलग मीनिंग हुए, एक को चुनना और फिर उसको बनाना। ये किया है राष्ट्रपति जी ने एक बार, ये हमको दिख गया कि भाई डिस्क्रेशन यूज किया गया है। दूसरे केस में अभी जो मैंने बताया था, जब राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह जी ने यह बोला कि साहब मेरे प्रधानमंत्री की हत्या हो गई है, अब इंदिरा गांधी जी का असासिनेशन हो गया था, असासिनेशन वर्ड समझ में आता ही है। तो उस समय क्या हुआ कि एकदम से Prime Minister की सीट खाली हो गई and Prime Minister died suddenly. अब ऐसे केस में कोई भी, हमें पता ही नहीं है कि आगे कौन होगा उत्तराधिकारी, है ही नहीं कोई। तब राष्ट्रपति जी ने क्या किया कि उन्होंने प्रेसिडेंट को इग्नोर किया। प्रेसिडेंट माने राष्ट्रपति नहीं है यहां पे, सी लिखा हुआ है इसमें, प्रेसिडेंट मींस कि परंपरा। नॉर्मल परंपरा क्या है? परंपरा क्या है कि एक केयरटेकर पीएम बना दो, जो कि जनरली होता है senior most minister. Senior most minister मतलब सबसे बुजुर्ग, सबसे बड़े, सबसे सीनियर मिनिस्टर, जिनका उम्र दराज है, जिनका बहुत, जिनको हम मान के चल रहे हैं कि इनके पास बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस है, इनके पास बहुत ज्यादा पूरी विजडम है, तो हम उनको बनाते हैं साहब आप सीनियर हो, बड़े हो, बुजुर्ग हो, आप इस समय पीएम बनो, केयर टेकर Prime Minister बन जाओ, जब तक कि हम दूसरा प्रधानमंत्री ना चुन लें। ठीक है, राष्ट्रपति जी ने इस चीज को दरकिनार किया, इस परंपरा को। इन्होंने बोला कि नहीं, मैं राजीव गांधी जी को पीएम चुनता हूं और राजीव गांधी जी के ऊपर पूरा जिम्मेदारी है अब सरकार चलाने की, पहले सरकार का फ्लोर टेस्ट भी दिखाओ। नाउ इसके बाद क्या हुआ, कांग्रेस पार्टी ने ऑब्वियसली, क्योंकि जब मैम की डेथ हुई तो उसके बाद मैम के बेटे को जब पीएम बनाया गया तो कांग्रेस पार्टी ने भी और बाकी पूरे देश ने इनका, इनको सॉलिडारिटी में इनका सपोर्ट किया और बहुत इनके साथ सहानुभूति भी थी। तो इनको फिर कांग्रेस पार्लियामेंट्री पार्टी ने यूनानिमसली मान लिया कि हाँ sir, you are our leader, हमने इलेक्ट कर दिया। However if on the death of an incumbent PM ऐसा होता है कि ruling party elects a new leader, the president has no choice but to appoint him as, as PM. यही होगा। अगर हमारी, भाई मेरे पास मेजोरिटी है और मैं Prime Minister हूं, आदित्य सर Prime Minister बन गए इस समय। अब आदित्य सर की एकदम ऑफिस में रहते हुए अचानक तबीयत खराब हुई, सुबह नहीं उठ पाए, तो ऐसे केस में क्या होगा कि मेरे जाने के बाद आदित्य सर चले गए हैं, अब इसके बाद जो भी दूसरा पार्टी जिसको भी दूसरा पीएम मानेगी, तो राष्ट्रपति के पास फिर तो ऑप्शन नहीं है ना, क्योंकि फिर तो लोकसभा ने कह दिया है कि साहब हाँ ये हमारा, ये हमारा मुखिया है, हम इसके नाम पर सरकार बनाएंगे, अभी दिखाते हैं आपको बना के, तो ठीक है, फिर तो राष्ट्रपति जी कुछ कर ही नहीं सकते, फिर तो यही, फिर तो यही वो कर ही सकते हैं। ये देखिए, जब शपथ दिलाई जा रही थी राष्ट्रपति जी ने, जब राजीव गांधी जी को शपथ दिलाई थी, और एक यंग डायनामिक एकदम जैसे कहते हैं कि अभी नया लड़का, नई, नया जोश, नया खून हमारा पीएम बने। नाउ इसके बाद हम देख रहे हैं कि ऐसे दो इस सिलसिले हुए हैं जब जुडिशरी के पास ये मसला पहुंचा है। तो एक बार दिल्ली हाईकोर्ट ने बोला था 1980 में, दैट इज आफ्टर 1979 की सरकार, ये इंपॉर्टेंट है, 1979 में सरकार किसकी थी? नाउ उन्होंने बोला था प्रेसिडेंट, इन्होंने बोला कि president may first appoint him the Prime Minister and then ask him to prove his majority in the Lok Sabha with a reasonable period. ऐसा हुआ। जैसा आपको पता है महाराष्ट्र कर्नाटक में गवर्नर साहब ने अभी कुछ मेजोरिटी के ऊपर ऐसा कुछ, आ, रोचक काम किया था जिसकी वजह से केस सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। तो उसमें क्या हुआ था कि उसमें गवर्नर साहब ने पूरा समय नहीं दिया, उसमें, उसमें, अ, जो गवर्नर साहब ने, अ, फ्लोर टेस्ट कराने का सही रीजनेबल टाइम नहीं दिया। इससे पहले ही 1980 में ये लोग, ये दिल्ली हाई कोर्ट ने ये चीज सॉल्व कर रखी थी और बोला हुआ था कि राष्ट्रपति जी पहले अपॉइंट करेंगे किसी को Prime Minister, फिर उनको बोलेंगे ऑल द बेस्ट, जाओ लोकसभा में अपनी फ्लोर टेस्ट करा के आओ, अपना फ्लोर पे, फ्लोर टेस्ट कहते हैं इसे, मतलब कि ये होता है कि फर्श पे जाओ, फर्श माने जमीन पे नहीं जाना है, फर्श मतलब इसका मतलब है कि सदन के फर्श पे जाओ, लोकसभा का ग्रीन कारपेट पे, वहां जाके सबके सब आप पांच साढ़े पांच सौ लोग जाके खड़े हो और जाके वहां पे प्रूव करके दिखाओ आपकी मेजोरिटी है आपके पास तो बनाओ फिर सरकार। तो फ्लोर टेस्ट होगा इनका, पहले Prime Minister बना दो इनको, फिर इनको बोलो कि अपनी मेजोरिटी क्या है वो दिखाओ, लाओ मेजोरिटी है, ऑल द बेस्ट, बढ़िया सरकार चलाओ, कोई दिक्कत नहीं है। In the Lok Sabha only, green carpet याद रखना, लोकसभा में ही खाली Prime Minister को अपनी मेजोरिटी दिखानी होती है। नाउ अब टाइम भी दे दिया है कि टाइम हम बता नहीं रहे हैं कितना हो, पर टाइम रीजनेबल हो। टाइम ऐसा, टाइम इतना कम भी ना हो कि साहब आज बोला है कल तक दिखाओ, लाओ ये ऐसे बना के दिखाओ, और टाइम इतना भी ज्यादा ना हो कि आज बोल दिया पीएम बन जाओ, दो तीन महीने तुम्हारे पास, जाओ जाके प्रूव करके लाओ मेजोरिटी, तब तक तो खूब खरीद फरोख्त हो चुकी होगी एमपीज की। नाउ जो भी पर्सन होगा जो पीएम बनेगा, person is not to prove his majority before he is appointed. ये बोला दिल्ली हाई कोर्ट ने कि पीएम बनने से पहले मेजोरिटी प्रूव करने की जरूरत नहीं है, पहले आप पीएम बना लो जिसको आप लोग को लग रहा है कि हाँ ये फ्लोर टेस्ट कर सकता है, इसमें इसमें इतनी कुव्वत है कि ये अपनी मेजोरिटी दिखा दे आपको, बना दो उसको पीएम, कोई बात नहीं, कॉन्टिन्यूटी बरकरार रहे सरकार की। तो ये हुआ। अब इसके बाद फिर कुछ और दस पंद्रह सत्रह साल बाद 1997 में सुप्रीम कोर्ट ने एक और फैसले में बोला, पहले दिल्ली हाई कोर्ट था, अब सुप्रीम कोर्ट पे आ गया कि if not a member of either house of the parliament, अगर कोई भी कोई भी पीएम या मिनिस्टर जो भी हो, अगर वो किसी हाउस का मेंबर नहीं है तो he must become a member within the six months after becoming prime minister और मिनिस्टर इन दैट केस, कि यूनियन मिनिस्टर भी भले ही वो हो, कोई बात नहीं। तो चाहे वो यूनियन मिनिस्टर हो, कोई डिफेंस मंत्रालय हो, कोई फॉरेन कोई भाई फॉरेन मिनिस्ट्री हो, कोई होम मिनिस्ट्री हो, कुछ भी मिनिस्ट्री हो सकती है। आप अगर मिनिस्टर हो तो शर्त यह है कि आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होने चाहिए, पर अगर आप नहीं हो तो आपको छह महीने के भीतर आपको मेंबरशिप लेनी पड़ेगी किसी हाउस की, नहीं तो आपका सदस्यता भंग, आपको आपकी सदस्यता रद्द हो जाएगी। जैसे prime minister may be a member of any of the two houses of parliament, फर्क नहीं पड़ता कहां से आए हो, लोकसभा से राज्यसभा से, डोंट वरी डोंट केयर, पर होने जरूर चाहिए member. Now example, Indira ji, Deve Gowda ji, Manmohan Singh ji, ये सारे के सारे राज्यसभा मेंबर थे, ये लोकसभा में नहीं गए थे। ब्रिटेन में उल्टा होता है। ब्रिटेन में क्या होता है, जहां जो पीएम होगा उसको बनना पड़ेगा इस लोअर हाउस का मेंबर। ये जो आपको बॉडी दिख रही है खचाखच भरी हुई पूरी की पूरी, यहां पे 600 से ज्यादा लोग बैठते हैं, ये सारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, ये सारे हैं हाउस ऑफ कॉमन्स के, लोअर हाउस के, ये वहां के मेंबर, जो वहां का लोअर हाउस है, वेस्टमिंस्टर जो बिल्डिंग है वहां की, तो वहां के लोअर हाउस के मेंबर होना पड़ेगा पीएम को, वो हाउस ऑफ लॉर्ड से नहीं आ सकता है। जो वहां का अपर हाउस है उसको बोलते हैं वहां पे हाउस ऑफ लॉर्ड्स। वाह, भगवानों का घर है वो, ऐसा बोला गया है। तो हाउस ऑफ लॉर्ड से वो नहीं आएंगे, वो आएंगे हाउस ऑफ कॉमन से। मतलब वो देश के लोग चुन के भेजें तब हम मानेंगे कि वो पीएम बन पाएंगे कि नहीं बन पाएंगे। हमारे यहां चीज है कि हमारे राज्यसभा का मेंबर भी पीएम बन सकता है, डोंट वरी, कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नाउ अगली चीज पे आते हैं कि इनकी शपथ, इनका जितना टर्म होता है, जितने इनकी, जितनी देर इनको पीएम ऑफिस में रहना पड़ेगा और इनकी सैलरी क्या होगी। साफ बात है, यही जानना है हमको। तो नेक्स्ट चीज समझ में आ गई, the president administers to him the oaths of office and secrecy. दो चीजें यहां पे, ये सारी की सारी जो ओथ होती है ये Prime Minister को भी लेनी पड़ेगी और बाकी मिनिस्टर्स को भी लेनी पड़ेगी। तो आप देख रहे हो कि जब रामनाथ कोविंद जी ने जब इन जब जब मोदी जी को शपथ दिलवाई थी तो क्या हुआ था? जब मोदी जी दोबारा आए थे तो उन्होंने जब खड़े होकर बोला था, मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी शपथ लेता हूं फलाना फलाना फलाना, आगे का पूरा टेक्स्ट है और ये टेक्स्ट लिखा हुआ है जो आपने आंसर देना है, कौन से शेड्यूल में लिखा हुआ है, ठीक है। तो टेक्स्ट ऐसा है कि to bear true faith and allegiance to the constitution, same like president, ये तो ये पॉइंट तो सेम है कि संविधान के प्रति सच्ची निष्ठा, संविधान के प्रति अपनी वफादारी, ये मैं मेंटेन करूंगा। दूसरा, I will uphold the sovereignty and integrity of India, बिल्कुल मैं देश की संप्रभुता, देश की अखंडता पे आंच नहीं आने दूंगा। तीसरा, to faithfully and conscientiously discharge the duties of the office, यानी कि पूरी निष्ठा के साथ, पूरे कर्तव्य के साथ और अपने होशो हवास में, अपने चित्त मन के साथ मैं अपनी ड्यूटीज निभाऊंगा जो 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 भी जो मुझे ऑफिस से मिलेगी। To do right to all manner of people, मतलब हर तबके के लोगों के साथ मैं सही मैं सही से बर्ताव करूंगा, मैं सही मैं उनको सही उन तक पहुंचाऊंगा, सत्य उन तक पहुंचाऊंगा, अच्छी चीज उन तक पहुंचाऊंगा, in accordance with the constitution and the law, without fear or favour, affection or ill will, बिना किसी एक को अपना मान के दूसरे को पराया मान के, मैं किसी से ना ना किसी से डरे, ना किसी से घबराए, ना किसी के इफेक्ट में आके, ना किसी से फेवर लेके, मैं कोई किसी भावना के साथ, द्वेष भावना के साथ किसी को भी डिस्क्रिमिनेट नहीं करूंगा, सबके लिए बराबर से अच्छा काम करूंगा, पूरी पूरी काम करूंगा, ये बोला गया। ये है इनका oath of oath of office. अब ओथ ऑफ सीक्रेसी क्या है? सीक्रेसी ये है कि मैं जो भी मेरे सामने जो भी दस्तावेज आएंगे, जो भी जो भी काम आएंगे, मैं उन कामों को मैं किसी ऐसे व्यक्ति से रिवील नहीं करूंगा जिसकी मुझे जरूरत नहीं है, उसको बताऊंगा जिसकी वजह से मेरा काम हो, बस ऐसा बोला गया है। I will not reveal to any person or persons any matter that is brought under my consideration as a union minister or prime minister, except as may be required for the due discharge of, of my duties as such a minister. ठीक बात है कि अगर मंत्री होते हुए मुझे किसी से कोई बात कहनी है जिसकी वजह से ये मेरा मंत्री वाला काम मेरा हो सकता हो तो तो मैं कर सकता हूं, अदरवाइज मेरे पास जो काम आएगा वो बहुत ही गोपनीय होना चाहिए, वो देश की सुरक्षा की बात है, वो देश की आंतरिक आंतरिक और बाहरी सुरक्षा की बात है, तो मैं हर किसी से फोन पे टेलीफोन डिस्कस नहीं करूंगा। यहाँ साहब आज मेरे पास ऐसा वाला ऐसा वाला फाइल आई है साइन करने के लिए, नहीं, वो नहीं कर सकता हूं मैं। मैंने एक शपथ ली हुई है कि मैं सीक्रेसी निभाऊंगा। नाउ इनका टर्म कैसा होगा, मतलब ये कितनी, इनका ड्यूरेशन क्या होगा? तो इनका ड्यूरेशन साफ बात है, संविधान तो ये कहता है कि साहब देख लेना, हम नहीं जानते। नॉट फिक्स्ड, ये नहीं है, not fixed and he holds office during the pleasure of the president. Now कई लोगों को यहां पे डाउट आ रहा है, ये डाउट मैंने पहले भी देखा, कमेंट्स में भी देखा लोगों के, कि लोगों को लग रहा है कि राष्ट्रपति के मन की चल रही है during the pleasure of the president, कि राष्ट्रपति का मन है तो आप काम कर पा रहे हो, राष्ट्रपति का मन नहीं हो तो आप काम नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है। राष्ट्रपति का जो प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट हम बोलते हैं, दैट मींस कि जब तक सरकार एग्री कर रही है और राष्ट्रपति जी उसके काम से खुश हैं। It does not mean that the president and can dismiss the PM at any time. No, he can not. वो सरकार है, वो लोगों से, लोगों के द्वारा चुन के आए हैं, वो लोगों, लोगों का आशीर्वाद है उनके पास, जनता का मैंडेट है उनके पास। जैसे जब प्रधानमंत्री जी भाषण में बोलते हैं कि मेरे ऊपर डेढ़ सौ करोड़ लोगों का आशीर्वाद है, तो क्या एक राष्ट्रपति जी उनको हटा देंगे? नहीं हटा सकते हैं। वो एक राष्ट्रपति हैं और डेढ़ सौ लोगों, डेढ़ सौ करोड़ लोगों ने उनको आशीर्वाद दिया है वोट के माध्यम से कि सर आप हमारे मुखिया हो, आप हमारे हेड ऑफ गवर्नमेंट हो। सो, अगर पीएम अपना एंजॉय कर रहे हैं majority support in the Lok Sabha, तब तो कोई बात ही नहीं है, कोई फर्क ही नहीं है। That means he can not be dismissed by the president. अगर नहीं, अगर नहीं कर पाए, लोकसभा से मेजोरिटी घट गई, उनके हाथ से छिन गई, then loses the confidence of the Lok Sabha and he must resign और the president can dismiss him. बस समझ में आई बात कि अगर लोकसभा से उनका चली गई उनकी मेजोरिटी, अगर फिफ्टी परसेंट ऑफ लोकसभा ने उनका सपोर्ट नहीं किया, that means he is out, that means he must resign. इसमें मे और ये वाले वर्ड नहीं है, माइट और मे, नहीं नहीं नहीं, मस्ट करना ही पड़ेगा, इस्तीफा देना पड़ेगा। हो गया, आपके पास वो मैंडेट नहीं है जिसकी, जिसके लिए आप यहां काम करने आए हो, नहीं है, मैंडेट लाके दिखाओ, फिफ्टी परसेंट लोग आपके सपोर्ट में है तो ठीक है, otherwise we don't care. Now president फिर उसको डिसमिस कर सकते हैं अगर पीएम के पास मेजोरिटी चली गई तो। इनकी सैलरी देखो, सैलरी का कोई संविधान में तो कोई इशू है ही नहीं, तो वहां पार्लियामेंट ही डिसाइड करता है, मतलब ये पूरा लोकसभा राज्यसभा सारे मिला के और एक एक्ट पास करते हैं, जैसे एक्ट का नाम क्या है वो एक्ट आप बताएंगे, and parliament time to time इस चीज को रिवाइज करता रहता है। जैसे जैसे समय आगे बढ़ रहा है, जैसे जैसे महंगाई बढ़ रही है, जैसे जैसे सारे आगे और फैक्टर्स इंक्लूड करके सारे ट्रैवल सब कुछ मिला जुला के, तो तब इनका, तब इनकी सैलरी डिसाइड होती है। नाउ <clears throat> इनको सैलरी मिलती है सेम जो एक एमपी को मिलती है, पर उसके अलावा इनको एक हायर और ज्यादा इनको एडवांटेज मिलता है, जैसे ही गेट्स समचुअरी अलाउंस। ये क्या होते हैं सर, पहली बार सुना हमने। तो समचुअरी अलाउंस मींस, मींस कि अलाउंस फॉर अलाउंस, अलाउंस माने भत्ता, मतलब जो ये ले सकते हैं, जो ये यूज कर सकते हैं पैसा जो सरकार इनको देती है, अलाउंस फॉर एंटरटेनिंग गेस्ट्स, कि बहुत सारे ऐसे गेस्ट आते हैं जो बड़े-बड़े डिग्नेटरीज होते हैं, तो बहुत बड़े-बड़े देशों के Prime Minister, अ, प्रेसिडेंट, बड़े-बड़े एम्बेसडर्स, बड़े-बड़े लोग आते हैं इनके यहाँ। अब वो जब लोग आते हैं तो उनको आप खाली हॉल में बिठा के चाय पिला के नहीं हटा देते हो, नहीं, उनकी आप शान में एक छोटी सी दावत देते हो। एक स्टेट डिनर होता है, एक ऐसा डिनर होता है जहां पे छप्पन तरह का भोग बनता है, खूब अच्छा खाना बनता है। और अब जो अब जो पीएम है तो पीएम हेड ऑफ सरकार है, तो हेड ऑफ सरकार के यहां जब कोई दावत होगी तो पीएम अपना बेस्ट फुट फॉरवर्ड करेंगे ना। आप इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हो वहां पे, आप प्रधानमंत्री हो देश के, तो वहां पे जब कोई अगर दावत दी जाएगी that means वो दावत लैविश होगी और वो दावत इंडिया को रिप्रेजेंट कर रही है। वो दावत अगर वहां पे पानी पूरी भी अगर खट्टी मीठी सही नहीं हुई that means वो देश की इंसल्ट है। तो वहां का शेफ भी बहुत प्रॉपर होगा, वहां का पूरा खर्चा सही होगा, वहां का हर चीज। तो allowing for allowance for entertaining guests, ये जब मेहमान आते हैं इसको बोलते हैं हम समचुअरी अलाउंस। ये इनको दिए जाते हैं कि जब भी कि जब भी पीएम ऑफिस में या फिर या प्रधानमंत्री आवास पे या कहीं और बाहर जब एक स्टेट डिनर करना होता है, करवाना होता है, तो उस समय पे इनको समचुअरी अलाउंस मिलता है सरकार की तरफ से, सॉरी पार्लियामेंट की तरफ से। तो देता तो देश का खजाना ही है वो। Now <clears throat> free travel allowance, free accommodation, travelling allowance, medical bill, सारे इनके मेडिकल अलाउंस सब इनको मिलता है फ्री में। ये क्योंकि भाई देश के मुखिया हैं और <clears throat> सॉरी नॉट देश के मुखिया पर देश की सरकार के मुखिया हैं, तो <clears throat> सुविधाएं तो उनको मिलनी चाहिए, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है इनके ऊपर। नाउ इसके बाद आएगा एक फैक्टर कि इनकी पावर्स क्या क्या है। जब हमें पावर फंक्शन पढ़ना है इनके, तो हमें कई सारे रिश्तों को देखते हुए पढ़ना पड़ेगा। जैसे in relation to to his council of ministers, in relation to the president, in relation to other, in in relation to the parliament, ऐसे करके हम पढ़ेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के रिस्पेक्ट में इनकी पावर कैसी कैसी है। हमें पता है संविधान ही कह चुका है कि he is the head of the council of ministers, मतलब ये होगा इनका काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, जो ये सारे खड़े हैं। तो पीएम साहब खड़े हैं यहां पे और बाकी इनके मिनिस्टर्स खड़े हुए हैं साइड में। ये हैं इन सारे मंत्री दलों के मुखिया। ये ही ही ये ही रेकमेंड करते हैं राष्ट्रपति को कि साहब मैं इस फलाने व्यक्ति को अपना मंत्री बनाना चाहता हूं इस फलाने डिपार्टमेंट का, ठीक है। और राष्ट्रपति जी इस एडवाइस से बाउंडेड हैं। राष्ट्रपति जी कल को ये नहीं कह सकते कि नहीं नहीं मैं आदित्य सर को बनाना चाहता हूं, राष्ट्रपति सोच पीएम और आपका डिफेंस मंत्रालय दे, उनको देना चाहता हूं। अब आदित्य सर कौन है? आदित्य सर आपको polity पढ़ा रहे हैं। अब ऐसा हो सकता है कि भाई पीएम बोल दें कि अगर आदित्य सर आपको इतने पसंद है राष्ट्रपति जी, तो आप एक काम कीजिए, <clears throat> मैं राष्ट्र मैं इनको आदित्य सर को लॉ मिनिस्ट्री देता हूं, ठीक है, ये लॉ मिनिस्टर है हमारे। अब लेकिन लॉ मिनिस्टर तो मैं बना दूंगा इनको, पर छह महीने के अंदर इनको लोकसभा की या राज्यसभा की मेंबरशिप लेनी पड़ेगी। आई डोंट केयर हाउ, ये जानेंगे आदित्य सर जाने और इनका काम जाने। छह महीने में अगर ये लोग अगर ये लोकसभा की मेंबरशिप या राज्यसभा की मेंबरशिप नहीं ले पाए तो आदित्य सर को लॉ मिनिस्ट्री से हटाना पड़ेगा मुझे, ठीक है। इतना राष्ट्रपति जी सुन सकते हैं बात कि हाँ चलो ये आप सही कह रहे हो। नाउ Allocates and reshuffles various portfolios among the ministers, ये भी करते हैं ये। Can ask a minister to resign और advise the president to dismiss him, ये भी कर सकते हैं ये। क्या क्या हुआ in case of difference of opinion, मतलब कहने का ये है कि ये क्या कर सकते हैं, पीएम है मोदी जी, अब पीएम मोदी जी बोले कि आदित्य तुमने लॉ मिनिस्ट्री संभाली, बहुत अच्छा काम किया तुमने, तुम एक काम और करो, तुम आईटी मिनिस्ट्री और ले लो यार, मैती, M E I T Y, तो <clears throat> इसको भी संभालो। और इसके बाद वो ये भी कर सकते हैं कि आदित्य तुमने बिल्कुल अच्छा काम नहीं किया है, तुम एक काम करो, मैं जो भी कहता हूं तुम बात मानते ही नहीं हो पूरी पूरी, तुम अपना लॉ का ज्ञान दिखाते रहते हो मुझे, तुम हटो यहां से, जाओ मेरी, जाओ मेरी मिनिस्ट्री से हटो। तो वो राष्ट्रपति को एडवाइस कर सकते हैं पीएम कि आदित्य को हटाओ यहां से, मुझे नहीं चाहिए। अब राष्ट्रपति जी मुझे डिसमिस कर देंगे तुरंत, क्योंकि राष्ट्रपति जी ने ही मुझे अपॉइंट किया है पीएम के कहने पे, लेकिन अपॉइंट किया है प्रेसिडेंट ने, तो प्रेसिडेंट या उससे कोई और बड़ी बॉडी ही मुझे हटा सकती है। अब राष्ट्रपति से बड़ी कोई बॉडी है ही नहीं, तो राष्ट्रपति ही मुझे डिसमिस करेंगे, राष्ट्रपति ने ही मुझे अपॉइंट किया था। Now presides over the meetings of council of ministers. जब भी मुझे व्हाट्सएप पे आएगा, अगर मैं लॉ मिनिस्टर हूं तो मुझे व्हाट्सएप पे आएगा कि भाई आपको पहुंचना है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की मीटिंग होने वाली है एंड जल्दी पहुंचो, कल सुबह आठ बजे आपकी सुबह मीटिंग है भाई पीएम के साथ। तो Prime Minister जब आएंगे, that means he is the Prime Minister, बाकी मिनिस्टर्स के ऊपर हैं, वो प्राइम है, बस वो बराबर हैं, पर ही जस्ट फर्स्ट। तो अब वो अब वो प्रिसाइड करते हैं over the meetings of council of ministers. Also PM guides, directs, controls and coordinates the activities of all the ministers. मतलब पीएम जो होंगे वो गाइड करेंगे लॉ मिनिस्ट्री को भी, डिफेंस मिनिस्ट्री को भी, किसी और मिनिस्ट्री, फॉरेन मिनिस्ट्री को भी, किसी को भी मिनिस्ट्री को, कि आपको क्या-क्या काम करना है, कब तक करना है, कितना करना है, और सारे कामों में तालमेल है कि नहीं, पूरा पूरा यही बताएंगे। पीएम की एडवाइस फाइनल होगी पूरे काउंसिल ऑफ मिनिस्ट्री पे। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स क्या हैं, इनके, इनके, इनके ही तो, इनके ही तो दो, आ, मतलब, आ, इनके साथ रहने वाले लोग हैं, तो इनकी सुनेंगे ही सुनेंगे। क्यों? क्योंकि यूनियन सारे, सारे मंत्रियों में ये सबसे बड़े हैं, ऊपर हैं। Now he can bring about the collapse of the council of minister by resigning from office. अगर Prime Minister जी ने रेजिग्नेशन दे दिया तो इसका मतलब सारा मंत्रिमंडल का रेजिग्नेशन हो गया। भले ही मैं तब भी बोलता रहूं नहीं नहीं मेरी लॉ मिनिस्ट्री, मेरी लॉ मिनिस्ट्री, कोई नहीं सुनेगा मेरी बात। वो बोलेंगे आपका पीएम, आपके पीएम जा चुके हैं, आप, आप कब निकलोगे, चलो यहां से खाली करो रास्ता, हटाओ यहां से, हटा देंगे मुझे, कोई नहीं सुनेगा मेरी बात। नाउ रेजिग्नेशन और death of an incumbent Prime Minister automatically dissolves the council of ministers. साफ बात है, हमारे ऐसे हो भी चुका है पहली भाई, कई दफे हो चुका है। हमने कितनी सरकारों में देखा है कि जब Prime Minister ने इस्तीफा दिया तो साथ साथ उनकी पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हट गई, भंग हो गई। अब भले उस समय लोकसभा नहीं गई है पर वो सरकार चली गई है, जैसे वाजपेयी जी की सरकार, जैसे गुजराल जी की सरकार, तो ये सारी सरकारें अपने आप ही सिमट के खत्म हो गई क्योंकि Prime Minister ने इस्तीफा दे दिया है या Prime Minister की डेथ हो गई ऑफकोर्स। तो डेथ हो गई तो ऐसे केस में फिर जो प्रेसिडेंट तो यही है कि सीनियर मोस्ट को बनाओ, नहीं है तो किसी और को बनाओ, जो, जो भी, जो भी पार्लियामेंट्री पार्टी जो कहे जिसको बनाना है। ये सारे आप देख रहे हो कि जब पीएम जब पोर्टफोलियो शिफ्ट करते हैं, जब शफलिंग कर देते हैं, तो ऐसा होता है किसी को ये मिलता है, किसी को ये मिलता है। तो ये है हमारे टॉप गेनर्स जिन्होंने शफलिंग के बाद मिनिस्ट्रियां पाई थी। जैसे ये हमारे मिनिस्टर, जैसे एचआरडी मिनिस्टर, जैसे ये है हमारे minister of state for railways plus telecom ministry, minister of state for environment, minister of state for parliamentary affairs plus chemical and fertilisers. ये सारे, ये सारे मिनिस्टर्स हैं। इनकी सबकी, इनकी सबकी मिनिस्ट्री छीन ली गई इनसे, और ये कुछ जीते हैं कुछ हारे हैं। तो ऐसा ऐसा होता है, खूब होता है। पार्लियामेंट, अ, मतलब कैबिनेट सरकार में फेरबदल होती रहती है। अब हमने पढ़ लिया काउंसिल मिनिस्टर के साथ, हम अब जानेंगे प्रेसिडेंट के साथ इनका रिश्ता कैसा होता है। तो 78 कहता है आर्टिकल कि PM is the primary means of communication. मतलब कि राष्ट्रपति जी अब पूरे मंत्रिमंडल से तो क्या बात करेंगे, इतने 70-75 मंत्री हैं, तो ऐसे में वो क्या करते हैं, वो मुखिया को बुलाते हैं, हाँ भाई आप में से सरकार, आप में से आप सरकार आप चला रहे हो ना, आप आओ बताओ क्या कर रहे हो आप लोग। तो ऐसे में ये राष्ट्रपति जी और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बीच में ये भूमिका निभाते हैं एक ब्रिज की, और ये बताते हैं Prime Minister की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है टू इन्फॉर्म द प्रेसिडेंट। ये राष्ट्रपति को सूचित करते हैं कि सर या मैम मेरी सरकार आपके नाम पे ये डिसीजन लेने वाली है, देख लो आप। Now of all the decision made by the council of ministers regarding the administration of union affairs and legislative proposals, अभी देखते हैं इसको। Now PM has to furnish such information as the president may call for regarding the administration of union affairs and legislative proposals. ये, ये क्या है, दोनों बार मैं एक चीज पढ़वा रहा हूं। इसका मतलब है कि ऐसा कोई भी मसला जो यूनियन अफेयर्स को, को एडमि-, को एडमिनिस्टर करने के लिए होगा, यूनियन अफेयर्स माने कोई भी जो सेंटर के जो काम होते हैं उनको जब प्रशासनिक रूप से जब चलवाना होगा, या कोई नया प्रपोजल लाना है, कोई नया लेजिस्लेटिव प्रपोजल लाना है, कोई नया कानून के बारे में बताना है, तो ऐसे केस में राष्ट्रपति को पीएम ही फर्निश करते हैं सारी इंफॉर्मेशन इन, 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 इन केसेस के अराउंड कि मैडम प्रेसिडेंट मेरी सरकार आपके नाम पे ये कानून लेके आने वाली है, अगले सेशन में हम ये लेके आएंगे और ये उसका खाका बिल ऐसा है, अभी इसमें रफ रफ पॉइंट 3-4 पॉइंट मेन है, मैं आपको बता रहा हूं, तो आपकी मुझे रजामंदी चाहिए और बाद में मुझे आपका आशीर्वाद भी चाहिए as the seal of the president. ठीक है, तो ऐसा होगा। अगर प्रेसिडेंट की, अगर प्रेसिडेंट की, अ, चाहत हो, प्रेसिडेंट चाहें कि <clears throat> ऐसा आपके बीच में कोई मिनिस्टर था, Prime Minister जी, आपके 70-75 मंत्रियों के बीच में जिनका कि कुछ स्पेशल प्रपोजल है और वो डिसीजन आपने अभी तक उस पर डिसीजन कोई लिया नहीं है आपके मंत्री, आपके मंत्रिमंडल ने, एक बार आप सोच लो उस पर दोबारा। तो if the president requires so, अगर प्रेसिडेंट चाहें, submit for the consideration, I am sorry, submit for the consideration of the council of minister any matter on which a decision has been taken by individual minister.
कि किसी एक मंत्री ने कुछ ऐसा सोचा है, जैसे minister of agriculture, minister of animal husbandry, जैसे ये हैं, अगर पशुपालन मंत्री हैं और एग्रीकल्चर सॉरी एनिमल हस्बेंड्री के जो मिनिस्टर हैं, अगर वो ये कहें कि यार मैं पशु क्रूरता अधिनियम की जो सजा है, जो क्रूरता का सजा पचास रुपए की पेनल्टी है अगर किसी पशु के साथ क्रूरता होती है तो, तो मैं चाहता हूं मैं मिनिस्टर होके कि मैं इस एक्ट में चेंज करवाऊं, और इसके लिए मैंने रिटर्न में दिया है राष्ट्रपति को भी, इसके लिए मैंने रिटर्न में दिया है लोकसभा के स्पीकर को भी, तो पर अभी तक मंत्रिमंडल ने इस पर इस पर विचार नहीं किया है। तब ऐसे केस में राष्ट्रपति जी का मन हो सकता है कि राष्ट्रपति जी बोले कि prime minister listen to your minister, जो आपके एक मिनिस्टर हैं उन्होंने ऐसा उन्होंने ऐसा सोचा हुआ है, आपके मंत्री दल ने इस पर कभी विचार नहीं किया है, थिंक ओवर इट, इस पर सोचो, इस पे इस पर थोड़ा सा विचार, इस पे इस पर थोड़ा दिमाग लगाओ। ऑल्सो Prime Minister ही एडवाइस करता है राष्ट्रपति को in regard to the appointment of key officials, मतलब इंपॉर्टेंट पोस्ट आपकी जो फ्यूचर में जो आपका जो गोल है, तो जैसे कि attorney general of India, CAG बनना या chairman and members of the UPSC. आज तो खाली यूपीएससी एग्जाम लिखोगे आप, क्या पता कल को आप चेयरमैन बन जाओ यूपीएससी के, कितनी बड़ी बात होगी। तो आप जैसे इलेक्शन कमिश्नर्स, तो आप जैसे लोगों का अपॉइंटमेंट राष्ट्रपति करेंगे, पर करेंगे पीएम की एडवाइस के एडवाइस की वजह से, ठीक है। नाउ फाइनेंस कमीशन, कई सारे और ऐसे आयोग हैं, कई ऐसे और सारे ऑफिसेज हैं, ये ऐसे की मतलब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ऑफिशियल्स हैं जिनका अपॉइंटमेंट होता है राष्ट्रपति की ये राष्ट्रपति की मोहर से, पर वो पीएम एडवाइस करते हैं राष्ट्रपति को। हम पहले पढ़ चुके हैं ये बातें। अब मैं चाहता हूं आपका सपना जितनी जल्दी हो सके पूरा हो यार, ताकि जल्दी आप चेयरमैन बनो, जल्दी जाके इसमें एग्जाम में और एग्जाम में और लाओ फेरबदल, अच्छा बनाओ। नाउ अब हम बात करेंगे पार्लियामेंट के रिलेशन में पीएम का रोल क्या क्या है। तो PM is the leader of the lower house, <clears throat> जिसे कहते हैं लीडर ऑफ लोकसभा। तो ये लीडर हैं लोकसभा के। लोकसभा के जो लोकसभा में जब सरकार बैठती है, जो मेजोरिटी सरकार जो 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 अपनी मेजोरिटी प्रूव करी हुई है, तो उसके जो मुखिया माने जाएंगे तो वो होंगे leader of lower house, that is prime minister. जो लीडर ऑफ ऑपोजिशन होंगे वो कोई एक चुने जाएंगे। जो जो पार्टी मेजोरिटी में नहीं है वो पार्टी अपने आप माइनॉरिटी में होगी, ऑफ कोर्स तीसरा तो कोई जगह है ही नहीं। तो जो सारी माइनॉरिटी पार्टीज हैं, चाहे कांग्रेस हो चाहे यूपीए हो, कोई हो, कितने सारे दल हों, ये सारे आपस में एक साथ मिल सकते हैं और ये बोल सकते हैं कि हाँ हम पे मेजोरिटी नहीं है, ठीक है, पर हम सब पार्टियां मिलके फलाने पर्सन को, फलाने एमपी को हम बोलते हैं लीडर ऑफ ऑपोजिशन, एलओपी कहते हैं इसको, लीडर ऑफ ऑपोजिशन, मतलब कि उल्टे, मतलब आ, हिंदी में कहते हैं इसे प्रतिपक्ष, नेता प्रतिपक्ष। तो जो नेता प्रतिपक्ष होंगे वो एक चुने जाएंगे और ये होंगे पीएम जो नेता पक्ष के होंगे, जो नेता होंगे सरकार के, लोअर हाउस के लीडर होंगे, मेन माने जाएंगे। Advises the president with regard to summoning and proroguing of the sessions of the parliament.
मतलब पता है इनके समन माने जब राष्ट्रपति बुलवाते हैं पार्लियामेंट को, आओ चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ, सेशन बहुत छुट्टियां ले ली आप लोगों ने, इंपॉर्टेंट मैटर आ गया देश में, बैठो सबके सब, चलो लाइन में बैठो, तो राष्ट्रपति जी बैठवाते हैं। पर एडवाइस कौन करता है? पर एडवाइस कौन करता है? Prime minister. Prime minister ही करते हैं राष्ट्रपति जी को कि मालिक बुलाओ, देश में जंग होने वाली है, यहां देखो ये लोग सब छुट्टी मना रहे हैं एमपी, तो इनको बुलाया जाता है। ऑल्सो राष्ट्रपति कैन प्रोरोग, मतलब राष्ट्रपति कैन सस्पेंड द लोकसभा, और नहीं बताएंगे अब अगली बार कब मिलेंगे, पर क्योंकि ये इसलिए बोल पा रहे हैं क्योंकि पीएम नहीं बोला हुआ है, पीएम ने बोला है लोकसभा को प्रोरोग कर दो, लोकसभा को अभी डिसॉल्व नहीं करवाया है, अभी सभा को एडजॉर्न नहीं किया है, प्रोरोग किया है। सारे वर्ड अलग अलग है, पार्लियामेंट चैप्टर में पूरा पढ़ेंगे इन सबको अच्छे से। नाउ क्या क्या वर्ड होते हैं? वर्ड होते हैं एडजॉर्न। मैं रफ रफ आपको वर्ड, वर्ड अभी यहां बता रहा हूं, बस इनको लिख लेना। एडजॉर्न, प्रोरोग, तो ये सारे वर्ड लगते हैं सिमिलर, पर ये है नहीं। Now can recommend dissolution of the Lok Sabha to the president at any time, ये भी कर सकते हैं। अब Prime Minister के पास ही तो पावर है, Prime Minister बोल सकते हैं कि साहब मुझे नहीं लग रहा मैं अपनी लोकसभा मेजोरिटी प्रूव कर पाऊंगा अगले दो महीने में या अगले सेशन में, मुझे लग रहा है मेरे तीन चार ऐसे एमपी हैं जो बिदक चुके हैं या तीन चार मिनिस्टर हैं जिनके साथ बहुत सारे एमपीज और हैं पचास साठ, ये लोग जाने वाले हैं, मुझे दिख रहा है इससे पहले ही मेरी, इससे पहले मेरी फजीहत हो, इसके पहले मेरी किरकिरी हो जाए, तो आप एक काम करो, आप लोकसभा को भंग कर दो, मुझे नहीं चलानी सरकार, मुझे नहीं चाहिए सरकार। अब इसके बाद आपका मन हो तो दूसरी किसी अपोजिशन पार्टी को बुला के बात कर लो, अभी इसे अगर कोई, अगर कोई सरकार बना सकता है तो ठीक है, नहीं तो इलेक्शन करवा लो, आई डोंट केयर, पर मेरी अब मेजोरिटी नहीं रहने वाली है, या हो सकता कोई और कारण हो, पर अब मैं आपसे रिकमेंड कर रहा हूं कि मालिक कर दो भंग। तो जब रिटर्न में कैबिनेट लिख के देगी कि हाँ साहब राष्ट्रपति जी आप, आप लोकसभा को डिसॉल्व कर दो, लोकसभा का डिसोल्यूशन कर दो, तो राष्ट्रपति जी किसी भी समय उसको कर सकते हैं जब उनके पास ये ऑर्डर आ जाएगा। He announces government policies on the floor of the house. यही है जब कोई भी बिल आता है, कोई भी सरकार नई नीति लेके आती है, कोई भी नया ऐसा कदम लेके आती है, तो लोकसभा में प्रधानमंत्री की ही जिम्मेदारी होती है कि वो लोकसभा में जाएं और ऑपोजिशन को, यानी सब पूरे देश को एक साथ टीवी पे बताएं, लोकसभा टीवी पे कि हाँ साहब हम संसद टीवी पे कि हाँ साहब हम एक नीति लेके आने वाले हैं, हम एक कानून लेके आने वाले हैं, हम एक पॉलिसी लेके आने वाले हैं, कोई नई टैक्स रिजीम है, कोई नया बजट है, कुछ भी हो सकता है। तो पार्लियामेंट में, लोकसभा में इनकी, इनकी होती जिम्मेदारी कि ये जाएं फर्श पे और ये जाके सदन में बताएं कि हाँ साहब मेरी सरकार एक और अच्छी नीति लेके आने वाली है, बहुत बढ़िया नीति है, देखना क्या क्या है। और पावर देखो इनकी, पावर ये भी है कि ये कई सारे ऐसे बॉडीज हैं, कई सारी ऐसी, ऐसे कमीशंस हैं, आयोग हैं, कमिटीज हैं, काउंसिल हैं, जिनके ये चेयरमैन होते हैं ऑटोमेटिक, क्योंकि क्योंकि वो काउंसिल या जो बॉडी है उसके पास पावर बहुत है। तो जैसे कि नीति आयोग, नीति आयोग जो कि पहले था planning commission, now national integration council, inter state council, ऐसे ऐसे नेशनल वाटर रिसोर्सेज काउंसिल, और बहुत सारे, और बहुत सारे ऐसे बॉडीज। कुछ कुछ और नाम पता है आपको कमीशंस के जिनके चेयरमैन पीएम होते हैं।
Now shaping the country's foreign policy, ये प्राइम है ना मिनिस्टर, हालांकि foreign minister, we have a foreign minister sure, but foreign minister also acts on the guidance and direction of the prime minister. Prime minister का मन है कि भाई पाकिस्तान से रिलेशन अच्छे नहीं रखने हैं, ये दुश्मन देश है, तो फॉरेन मिनिस्टर को यही जाके बताना पड़ेगा, अपने फॉरेन अपने फॉरेन सेक्रेटरीज को बताना पड़ेगा। आप जैसे लोग जब आप फ्यूचर में जाओगे, किसी ऐसी कंट्री में जाओगे, इजिप्ट में गए आप, आप कहीं ऐसी और जगह गए और वहां पे जाके आपके, आपके ऊपर, आपके ऊपर अब जिम्मेदारी है कि आपको इंडिया को रिप्रेजेंट करना है, पर आपको अपने देश की सरकार की फॉरेन पॉलिसी दिमाग में रखनी है कि यार हमारी फॉरेन पॉलिसी है कि हम एक्ट ईस्ट, लुक ईस्ट, या हमारी फॉरेन पॉलिसी है साउथ साउथ रिलेशन, या हमारी फॉरेन पॉलिसी है नॉन अलाइंड मूवमेंट, या हमारी फॉरेन पॉलिसी कुछ भी और हो सकती है कि हमें ट्रेड बढ़ाना है कोरिया से, या हमें ट्रेड, या हमें इंपोर्ट, जो हमारा, जो हमारा ट्रेड डेफिसिट है हमें इंपोर्ट कम करना है चाइना से। तो ये सारे फैक्टर्स आप दिमाग में लेके चलोगे क्योंकि आपके ऊपर डायरेक्शन दिए गए हैं सरकार से जो इंडिया में बैठ के चल रही है, ठीक है। नाउ चीफ स्पोक्स पर्सन होते हैं ये for the union government, that's of course ये चीफ यही तो स्पोक्स पर्सन है जो अपनी सारी बातें जब ये बोलते हैं तो लोग सुनते हैं इनकी बात, क्योंकि इन प्रधानमंत्री हैं भाई of course. Now he is the crisis manager in chief, उल्टा लिख दिया मैंने, चीफ क्राइसिस मैनेजर बोल लो, या क्राइसिस मैनेजर आगे डैश इन डैश चीफ, ऐसे लिख लो इसको, ठीक है। तो ऐसे भी लिख लो, कैसे भी लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। ये होते हैं chief crisis manager at the political level during emergencies. Covid, जब कोविड आया था तो हर कोई प्रधानमंत्री की तरफ उंगली करके देख रहा था कि सर बताओ क्या करना है, क्या करें। तो प्रधानमंत्री को टफ से टफ डिसीजन लेने पड़े हैं। प्रधानमंत्री ने जनता कर्फ्यू से शुरू करके पहला लॉकडाउन, दूसरा लॉकडाउन, तीसरा लॉकडाउन खूब कराए, क्योंकि क्या करें, देश में आपदा आ रही है, देश में देखा जा रहा है कि लोग, लोग परेशान हैं और ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं है, खाने को नहीं है, पीएम केयर्स फंड बनाना पड़ा, सब काम करने पड़े। तो he is the chief crisis manager जिनके ऊपर सारी जिम्मेदारी आ जाती है। अब इन्हीं को ही सारे दिन, सारे घंटे, सारे दिन रात इनको काम करना है। अब ऑफिसर से आप जो परमानेंट ऑफिसर हैं, जैसे आप जैसे फ्यूचर ऑफिसर्स, तो आप लोग तो पर्दे के पीछे बैठ के काम कर रहे हो, कोई जनता आपसे सवाल नहीं पूछेगी, जनता पूछेगी आपके बॉस से सवाल जिनको उन्होंने चुन के भेजा है। तो उन्नीस, उन, अब उन्हीं पे ही सारा क्वेश्चन है। जब आप बहुत अच्छा कोई स्कीम लगवा दोगे, इंप्लीमेंट करवा दोगे, तारीफ भी वही लेंगे, और आपने अगर कोई इंप्लीमेंट करवाया स्कीम, नहीं चली स्कीम, कोई बात नहीं, तो उनको ही फिर फजीहत, उन्हीं, उन्हीं की फजीहत, उन्हीं की किरकिरी होगी, क्योंकि वो टेम्पररी बॉस हैं and he is the political executive and he is your boss and he is responsible to the, to the public at large. उनके ऊपर जिम्मेदारी है, क्या करें।
Now he is responsible for meeting various groups of people in different states and receiving a memorandum from them regarding their issues as a leader of the nation. साफ बात है, क्या करें, जब इन्हें, जब इन्हें मिलना पड़ा कई ऐसे लोगों से जिनकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, जिनकी बहुत सारी, अ, परेशानियां होती हैं, तो अब क्योंकि ये सरकार के मुखिया हैं, तो सरकार के मुखिया होने की वजह से इनकी जिम्मेदारी है कि, क्योंकि इन्होंने शपथ ली है कि he will do right to all manners of, of people of India, तो अब ये लोगों से मिलेंगे, लोगों से उनकी चर्चाएं सुनेंगे, उनकी बातें सुनेंगे, आपकी क्या तकलीफ है, आपके क्या इश्यूज हैं, हमें बताइए, लोगों से मन की बात करनी पड़ेगी। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि इनको, क्योंकि लीडर ऑफ नेशन है ये, ये देश के लीडर हैं, तो अब इनके ऊपर जिम्मेदारी है कि भाई आप लोगों की बात सुनो। Now he is the leader of the party in power. Of course we all know कि प्रधानमंत्री मोदी जी ही बीजेपी के सेंट्रल लीडरशिप का हिस्सा हैं, जिनकी वजह से पार्टी आज एकजुट है। Now political head of the services, political head of services मतलब आप जाओगे तो आप होगे नॉन पॉलिटिकल, ए पॉलिटिकल, ए, आप ए पॉलिटिकल अंग हो इस, इस, इस सर्विस के। यह है पॉलिटिकल हेड। अब हो सकता है पार्टी कोई और आए इसके बाद, तो आपको उस पार्टी की बात सुननी पड़ेगी। आप तो हो ए पॉलिटिकल, हम ए पॉलिटिकल हैं, हम किसी एक पार्टी के नहीं हैं भाई, हमारी आइडियोलॉजी नहीं है, हमारे जैसे बॉस आएंगे, जो ये बॉस बोलेंगे हम कर देंगे, क्योंकि हम आईएएस ऑफिसर हैं, हमको नॉलेज जरूर है, पर हमको पॉलिटिकल, हमारे पास पॉलिटिकल विल थोड़ी है, हमारे पास वो विजन नहीं है जो जनता, जो, जो, जो जनता की एस्पिरेशंस है, जो जनता की डिमांड है। जनता की डिमांड है कि साहब हमें एक, कि साहब हमें ये हॉस्पिटल बना के दो, हमें ये बिल्डिंग बना के दो, हमें ये मूर्ति बना के दो, तो करवा देंगे, ठीक है, वो काम हमारा है, वो हम कर देंगे, पर जो जनता की डिमांड है वो पॉलिटिकल हेड के पास होगी, वो हमारे पास नहीं है, ठीक है। तो ये भी Prime Minister की ड्यूटीज हैं। अंबेडकर जी का ये कोट बड़ा अच्छा है, इन्होंने बोला है कि आप यूएस के प्रेसिडेंट को देख लो और आप हमारे Prime Minister को देख लो, बस ये बराबर है, ठीक है। If any functionary under our constitution is to be compared with the US president, he is the Prime Minister and not the president of the union. भले ही देश के मुखिया राष्ट्रपति जी हैं, पर जैसी पावर आप हेड ऑफ एग्जीक्यूटिव यूएस में देखते हो, वैसी पावर हेड ऑफ एग्जीक्यूटिव हमारे पीएम में दिखेगी, ना कि राष्ट्रपति में। बस ये कोट इंपॉर्टेंट है भाई। एक बात याद करना, जब भी आप कोई polity का आंसर लिख रहे हो, ठीक है, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपके आंसर में जो हमारे संविधान निर्माता हैं उनका कोई कोट, कोट ना पहुंचे। आपको अपने आंसर में सर अंबेडकर जी का एक कोट डालना ही पड़ेगा, ये मैंडेटरी है। मैंडेटरी तो क्या कहूं, पर आपका आंसर चमक जाएगा, आपका आंसर अलग से ही ऐसा दिखेगा कि हाँ, he knows, she knows.
अब ऐसे कई सारे स्कॉलर्स थे, बड़े बड़े स्कॉलर, लंदन के, इंग्लैंड के, यूएस के, बहुत सारे, इन लोगों ने ना कई सारे Prime Minister के भाई Prime Minister गवर्नमेंट के मॉडल पे कई सारे व्याख्यान दिए हैं। तो अब जैसे आप देख रहे हो लॉर्ड मॉर्ले ये हैं, तो इन्होंने बोला है पीएम होता है प्राइमस इंटर पेरेस। वाह क्या वर्ड दिए हैं, वाह वाह वाह, इंग्लिश का, इंग्लिश का स्कॉलर है, लैटिन का वर्ड दिया है। तो इन्होंने बोला है कि प्राइमस इंटर पेरेस माने फर्स्ट अमंग्स द इक्वल्स, मतलब अगर ये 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 सब है तो जो पीएम होंगे वो बस ऐसे होंगे, ठीक है, सारे के सारे बराबर हैं पर ये बस फर्स्ट हैं, ये पहले हैं, ये ये कहना चाह रहे हैं। And he is the keystone of the cabinet arch. वाह क्या इंग्लिश है, क्या बढ़िया बात है। क्या मतलब है कहने का? कहने का मतलब ये है, अगर आपने पुराना ब्रिटिश का कंस्ट्रक्शन देखा होगा ना, तो आपने कुछ ऐसा जरूर देखा होगा, इमारतें, इमारतें, बिल्डिंग, आपने आर्च डोम देखी है कैसी होती है? तो कुछ ऐसी होती है, ऐसी ऐसी ये। तो जब ऐसी कोई आप बिल्डिंग देखते हो, ऐसे में क्या होता है, ये जो बिल्डिंग होती है इसको बोलते हैं हम, इस पूरे पोर्शन को, ये वाले पोर्शन को, ये होता है आर्च। अब इस आर्च में जब आप अगर सिविल, सिविल इंजीनियरिंग के बच्चे कुछ होंगे तो वो जानते होंगे कि जब आर्च बनाई जाती है तो क्या होता है, कई सारे ऐसे ईंटें लगाई जाती हैं, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। अब यहां वाली जो ईंट होती है ना, ये वाली ईंट जो बीच में है, ये ईंट सबसे इंपॉर्टेंट होती है, और ये ईंट होती है इस शेप की, ऐसी ऐसी। तो मतलब कहने का क्या हुआ कि ये ईंट बीच में चली जाती है और पूरी आर्च को रोक लेती है, ऐसे कैसे ही, फिर ऐसे कैसे पूरी आर्च खड़ी रहती है। नाउ जो की स्टोन होगा ये वाला, इसको हम बोलते हैं कि ये की स्टोन है, और ये कैबिनेट आर्च का मेन की स्टोन है जिसकी वजह से पूरा आर्च टिका हुआ है। अगर बीच वाला ये, अगर बीच वाला ये ना हो यहाँ पे ये आ, स्टोन, तो आर्च पूरा बन नहीं पाएगा, हिल जाएगा। तो बीच वाला जो वेज वाला जो स्टोन जाता है वो आर्च को रोके रखता है, ऐसा मोरले साहब ने बोला है। क्या बात है, देख रहे हो। Now sir William Werner Harcourt, इन्होंने बोला है पीएम इंटरस्टेलस लूना माइनोरिस होता है। वाह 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 क्या बात है। इन्होंने बोला है ये चांद है अमंग लेसर स्टार्स, मतलब बाकी तो सितारे हैं और ये एक चांद है। तो ऐसा इन्होंने बोला है कि सब हैं आसमान में और दिख रहे हैं, रात में चम टिमटिमा रहे हैं, सब चमक रहे हैं, पर चांद अलग से दिखता है, चांद बड़ा दिखता है, चांद होता है ऊंची ऊंचा गोल एकदम दूर से चमक जाए वो है। नाउ इवोर जेनिंग साहब, इनको तो हम कब से पढ़ रहे हैं, दूसरी क्लास से ही पढ़ रहे हैं इनको तो हम। तो इन्होंने कहा है he is rather a sun around which planets revolve. हाँ, ये एक जिसे कहते हैं हीलियोसेंट्रिक थ्योरी, अगर आपने पढ़ी हो गैलीलियो की थ्योरी, तो एक समय पे क्रिश्चियनिटी की थ्योरी होती थी जियोसेंट्रिक, के सारा सोलर सिस्टम अर्थ के अराउंड घूम रहा है, ऐसा बोला था। फिर गैलीलियो ने कहा कि नहीं, सब बेवकूफी है ये, चर्च वाले गलत बता रहे हैं, तुम्हें कुछ भी बता रहे हैं, नहीं, सन के अराउंड घूमते हैं सारे प्लेनेट। तो ऐसे ही ऐसे जब गैलीलियो ने कहा कि सन के अराउंड सब होता है, तो उन्होंने वहीं से सुन ली वो बात इवोर जेनिंग साहब ने। जेनिंग साहब बोले कि जैसे पीएम हैं वो एक सन की तरह काम कर रहे हैं, वो सूरज हैं और उनके अराउंड सारे नक्षत्र, सारे ग्रह घूम रहे हैं, सबके सब। He is the keystone of the constitution, he all roads in the constitution lead to the prime minister. जितनी सारी संविधान में आप सारी जितनी बातें सड़ो, ये सब पढ़ोगे, लिखोगे, सुनोगे, वो सारी की सारी बातें आखिर में पीएम तक जा रही हैं। एक्चुअली ये एक लैटिन का भी एक ये, मतलब शेक्सपियर की लाइन है ये, ऑल रोड्स, ऑल रोड्स, आगे बताओ मुझे अगर याद है किसी को तो, all roads lead to, lead to Rome, Rome. तो ऐसा होता था कि जब रोमन एम्पायर था तो उसमें बोला जाता था कि रोमन एम्पायर इतना बड़ा है और रोम, और जो रोमन एम्पायर का जो मेन जो एरिया है, मेन जो कैपिटल है वो रोम है। तो एक कहावत बनी थी कि all roads lead to Rome. अब यहां पे all roads in the constitution lead to the prime minister, बस साफ बात। अब एच जे लस्की साहब बोले कि on relationship between the PM and the cabinet, मैं एक बात देख रहा हूं कि PM is the central, PM is central to its formation, central to its life and central to its death. मतलब पीएम ही हैं जो, अ, कैबिनेट बनवाते हैं, कैबिनेट चलवाते हैं और कैबिनेट को मरवाते हैं। ये हो, ये, ये भाई ये तो काम Prime Minister के पास ही है कि he is the pivot around which the entire governmental machinery revolves. Pivot समझते हो? फलक्रम, मतलब जैसे आपकी साइकिल का जो पहिया होता है तो उसमें एक जो एरिया है जहां से सारे स्पोक्स निकलते हैं, ये सारे जो स्पोक्स होते हैं, तो ये है वो पिवट, ये वाला एरिया, इसको बोलते हैं बीच वाले एरिया को पिवट। अब इस पिवट के अराउंड सब कुछ घूमता है। अब ऐसे ही गवर्नमेंटल जो मशीनरी होती है वो सबकी सब पीएमओ के अराउंड घूमती है, Prime Minister ऑफिस के अराउंड। Prime Minister ऑफिस सब कुछ कंट्रोल कर रहा है। ये सब बातें ये लोग बोल रहे हैं वेस्टमिंस्टर मॉडल के लिए, ब्रिटेन के मॉडल के लिए, जो ब्रिटेन का कॉन्स्टिट्यूशन, जो, सॉरी, जो ब्रिटेन का जो वेस्टमिंस्टर मॉडल है, that is the prime ministerial form of government जो वहां बैठती है। अब ये लोग, ये लोगों ने उस गवर्नमेंट के लिए बोला है कि ऐसा स्ट्रक्चर जो हम देख रहे हैं, अ, यहाँ पे यूके में, अब ऐसा ही स्ट्रक्चर हमारे यहाँ भी आपको दिखेगा। ये सारे जो स्टेटमेंट हैं ये गलत नहीं है इंडियन सब, इंडियन, इंडियन, इंडियन कंटेक्स्ट में, ये भी सही है। जैसे the government is the master of the country and the PM is the master of the government. कितनी सही बात है कि जो सरकार है वो तो देश का मास्टर है, सबसे बड़ा देश का, is the master of this, of this country. Now उस सरकार का जो मुखिया होगा that is the prime minister. Prime minister के पास एब्सोल्यूट पावर है और मैंने आपको बताया है कि Prime Minister के पास इतनी बड़ी पावर है कि जो हमारी न्यूक्लियर मिसाइल्स के जो कोड होते हैं, जो यूएस में राष्ट्रपति जी को दिए जाते हैं हॉलीवुड पिक्चरों में, वो हमारे यहाँ राष्ट्रपति के पास नहीं होते हैं, वो होते हैं Prime Minister ऑफिस में। तो मुनरो साहब ने बोला, इनकी हमको फोटो नहीं मिल पाई यार, PM as the captain of the ship of the state. वाह, सबने अपने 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 तरीके से इंग्लिश लैंग्वेज का यूज किया है और बहुत ही प्यारे प्यारे डेफिनेशन दी हुई है। कितनी सही बात है। He is the captain of the ship of the state. यहां स्टेट मतलब राज्य नहीं है, UP बिहार एमपी कर्नाटक नहीं, स्टेट माने स्टेट, स्टेट पूरा India is a state. Now Ramsay Muir साहब बोले कि PM as the steersman of the steering wheel of the ship of the state. है ये क्या हुआ? तो जैसे आपने पायरेट्स ऑफ कैरेबियन अगर किसी ने देखी हो, Pirates of Caribbean, Captain Jack Sparrow, तो उसमें जहाज का जो एक स्टीयरिंग होता है वो कैसा होता है? वो कुछ ऐसा होता है, उसमें कई सारे स्पोक्स निकले होते हैं, वो एक जगह पे जुड़ा होता है, साथ ही उसमें ऐसे बाहर बाहर भी ऐसे लकड़ी के ऐसे छोटे छोटे टुकड़े निकले होते हैं। तो इन लकड़ी के टुकड़ों को पकड़ पकड़ के घुमा देते हैं हम, ऐसे कर करके, यहीं से पकड़ा यहीं से पकड़ा घुमा दिया। तो ही जो घुमाता है उसको बोलते हैं स्टीयर्समैन, और ये हो गई स्टीयरिंग। एंड ये जो हमारा शिप ऑफ स्टेट है उसके Prime Minister होते हैं, वो स्टीयर्समैन होते हैं। रैमसे मुयर साहब ने बोला है। क्या बढ़िया बढ़िया बातें कर रहे हैं ये लोग। नाउ कम्स क्रॉसमैन साहब, पर उससे पहले मुझे एक बात बतानी पड़ेगी कि जो मैं बोल रहा हूं आपसे ये बोला गया था ब्रिटिश पार्लियामेंट के लिए, पर इंडियन इंडियन कॉन्टेक्स्ट में it holds good, it holds true. The role of the the role of the Prime Minister in the British Parliament is so significant that and crucial that observers like to call it a prime ministerial government. Of course, it's a prime ministerial government. हमारी आप आज की सरकार देखो तो आज की क्या कई सालों की सरकार देख लो, जब भी मैं आपको पढ़ाया मैंने आपको कैसे पढ़ाया कि नेहरू जी की सरकार, इंदिरा गांधी जी की सरकार, मोरारजी देसाई जी की सरकार, लाल बहादुर शास्त्री जी की सरकार, या राजीव गांधी जी की सरकार, गुजराल साहब की सरकार, चौधरी चरण सिंह जी की सरकार, यानी प्राइम मिनिस्टीरियल गवर्नमेंट है, तो Prime Minister के अराउंड सरकार घूम रही है। अब सेम डिस्क्रिप्शन इंडियन कंटेक्स्ट में भी बिल्कुल सटीक बैठता है, सही बैठता है। क्रॉसमैन साहब ने बड़ी सही बात बोली है कि जो पोस्ट वॉर इपॉक है, पोस्ट वॉर माने वर्ल्ड वॉर टू के बाद से जो एक नया जो ये समय आया है, जो नया दौर आया है, इस दौर में हम देख रहे हैं कि final transformation of the cabinet government into the prime ministerial government. पहले वर्ल्ड वॉर टू से पहले तक हम देखते थे कि चर्चिल की सरकार थी, या उससे पहले रामसी मैकडोनल्ड की सरकार थी, क्लेमेंट एटली की सरकारें थी, तो यहां पे कैबिनेट के पास पावर थी, कैबिनेट है। अब सारे के सारे मिनिस्टर हैं, अड़ जाते थे अपने पीएम के साथ ही, ओ, सही से करो, हम बता रहे हैं क्या करना है। अब के समय में वर्ल्ड वॉर टू के बाद से, खासकर चर्चिल के दौर के बाद से हम देखते हैं कि Prime Minister इंपॉर्टेंट है। Prime Minister जो कहेगा वो वो ही माना जाएगा, उसके बाद आर्ग्यूमेंट है ही नहीं कुछ भी। अब Prime Minister ने अगर कह दी बात कि साहब फ्रांस जर्मनी से जंग लड़नी है तो लड़नी पड़ेगी यार, क्या करें, लड़ेंगे फिर, करवाओ, लड़ा लो। अब हम देख रहे हैं, इन्होंने बोला था एक और बात कि वेस्टमिंस्टर मॉडल का, वेस्टमिंस्टर मॉडल जो ये होता है, जो हमने अपनाया है, तो ये धीरे धीरे डेड हो रहा है और ये धीरे धीरे बन रहा है प्राइम मिनिस्टीरियल मॉडल, ये बोला था इन्होंने। और ये एक प्रॉब्लम है ये इनके हिसाब से डेमोक्रेसी की कि साहब एक शख्स में ही बिल्कुल सुपर मिनिस्टर हो गया है, वो Prime Minister भी नहीं है, सुपर मिनिस्टर है। तो ऐसा इन्होंने बोला। ठीक है साहब, बोले बोल गए, बड़े स्कॉलर हैं, बड़े आदमी हैं। अब राष्ट्रपति जी के साथ इनका रिश्ता पहले हम देख चुके हैं, इस चीज को दोबारा से एक बार देख लेते हैं। इन्होंने बोला है आर्टिकल 74 में कि there shall be a COM, of course council of minister, मंत्रिमंडल होगा, with the prime minister at the head to aid and advise. ठीक है, जो Prime Minister साहब होंगे मंत्रिमंडल के मुखिया होंगे और वो राष्ट्रपति की सहायता करेंगे, राष्ट्रपति को एडवाइस देंगे, who shall in the exercise of his functions act in accordance with with such advice. ये अमेंडमेंट के तहत ऐड हुआ था ये वाला पोर्शन कि जो भी राष्ट्रपति जी को एडवाइस दी जाएगी राष्ट्रपति जी को माननी पड़ेगी, सॉरी ऑल द बेस्ट, माननी पड़ेगी, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। नाउ ये बोल दिया हमने अमेंडमेंट के तहत, पर असल में क्या देख रहे हैं हम, president may ask to reconsider advice. कर सकता है ना, क्यों नहीं कर सकते भाई? अगर राष्ट्रपति जी के पास कोई एडवाइस आई, राष्ट्रपति जी ने पढ़ा, Prime Minister कैसे कर रहे हो ये काम और क्यों कर रहे हो ये काम, तो राष्ट्रपति भाई पीएम बोलेंगे भाई मेरी सरकार है, मेरा मन है, करना है, जरूरी है। राष्ट्रपति जी बोलेंगे एक बार सोच लो दोबारा से, और मैं साइन तो कर दूंगा, मेरी, मेरी क्या मेरी क्या गरज है, पर तुम्हें झेलना पड़ेगा, तुम्हें तुम्हें ही लोग फिर सुनाएंगे बाद में। तो पीएम बोलेंगे अच्छा लाओ ठीक है मैं सुनता हूँ बात, लाओ एक, एक, एक बार भेजो वापस मुझे बिल। तो एडवाइस वापस चली जाएगी भाई पीएम के पास, and president has asked to reconsider the advice to the PM कि दोबारा दोबारा सोच लो यार, इतने इतनी भी हड़बड़ी की बात नहीं है, थोड़ा और समय ले लो, सोच लो। एंड अगर फिर एडवाइस वापस गई राष्ट्रपति जी के पास, then the advice is binding after the reconsideration. चाहे राष्ट्रपति जी के जो सलाह थी वो मानी गई या नहीं मानी गई, we don't know, we don't care, पर अगर एडवाइस दोबारा गई इनके पास, वो एडवाइस इनको माननी पड़ेगी। ये अमेंडमेंट के तहत ऐड हुआ था, that is the forty fourth amendment act of 1978। Advice binding है वो forty second, and advice reconsideration के बाद आई है फिर माननी पड़ेगी फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट। इंपॉर्टेंट है दोनों के दोनों अमेंडमेंट एक्ट। हमारे polity हिस्ट्री का ये बहुत बड़ा पोस्ट इंडिपेंडेंस जो हमारा हिस्ट्री है पढ़ते हो उसमें फोर्टी सेकंड फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट की अपनी इंपॉर्टेंस है। और कई दफे मैं आपको रटवा चुका हूं, याद करवा चुका हूं। फोर्टी सेकंड इंदिरा गांधी जी का, फोर्टी फोर्थ उनके बाद वाली सरकार का। सरकार कौन सी थी बाद वाली बताना मुझे जरा। फिर आर्टिकल 75, आर्टिकल 75 में ये क्या ये कहा जा रहा है कि prime minister shall be appointed by the president, साफ बात। अब जो बाकी मंत्री होंगे, बाकी मंत्री shall be appointed by the president on the advice of the PM. साफ बात है, पीएम कहते हैं कि मुझे चाहिए Aditya sir as law minister, ओके ठीक है, पर क्या आदित्य सर एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं? बोलेंगे नहीं है। फिर कैसे बन जाएंगे ये कि छह महीने का समय है इनके पास, ये ये लोकसभा का चुनाव जीत जाएं, चाहे चाहे राज्यसभा से एमपी बन जाएं, आई डोंट नो, पर मुझे लॉ मिनिस्टर चाहिए आदित्य सर, क्योंकि ये लॉ जानते हैं। अच्छा ठीक है सर, ओके बना देंगे। The ministers shall hold office during the pleasure of the president. अभी पढ़ाया था मैंने आपको पीछे कि मिनिस्टर्स अपना समय एंजॉय करते हैं, अपना ऑफिस होल्ड करते हैं as long as the president is in pleasure. ठीक है, जब तक राष्ट्रपति जी का, जब तक राष्ट्रपति जी सेटिस्फाइड हैं। Now council of ministers shall be collectively responsible to the house of the people. अगर आदित्य सर लॉ मिनिस्टर हैं और एक दूसरा कोई और, अगर मान लो अलख सर एजुकेशन मिनिस्टर हैं, तो अगर अलख सर ने कोई ऐसा एक्ट, कोई ऐसा एक्शन लिया जो लोकसभा के लिए बहुत अच्छा है, जो एकदम लोकसभा खुश हो जाएगी, एकदम ताली बजा देगी कि सर क्या एजुकेशन में आप लेके आए हो रेवोल्यूशन, नाइस, तो इसका मतलब है कि वो वो वाहवाही मेरी भी है। उल्टा अगर मैंने कोई गलती कर दी, अगर मैंने कोई ऐसा कानून बना दिया जो कि बहुत ही डेंजरस है, जो बहुत ही ऐसा है कि हे भगवान क्या है ये, तब उस केस में मैं तो रिस्पॉन्सिबल हुई हूं, साथ में अलख सर भी हैं, साथ में Prime Minister भी हैं, हम सब के सब सारा मंत्रिमंडल पूरा का पूरा मेरी एक गलती की वजह से बर्खास्त हो सकता है। पॉसिबल है ये बात। अब इसीलिए बोलते हैं कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर पूरा होगा, पूरा मंत्रिमंडल, ये कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल है to the house of people, to the house of people, parliament को नहीं, लोकसभा को। लोकसभा में अगर मेजोरिटी चली गई मेरे किसी इन एक्शन की वजह से या एक्शन की वजह से, तो गई सरकार, बाय, खत्म हो जाएगी सरकार। नाउ इसके बाद एक इंपॉर्टेंट है कि prime minister, he is primary means of communication between the council of ministers and the president. साफ बात है, वही चीज सेम सेम का सेम, क्योंकि हम देख रहे हैं राष्ट्रपति का और पीएम का रिलेशन कैसा है। ठीक है, PM's responsibility is to inform the president of all the decision made by the council of ministers and furnish such information as the president may call for. In what matters? In matters regarding the administration of union affairs and legislative proposals. सही बात है, अभी पढ़ा था पीछे हमने। Now, if the president requires so, same का same, submit for the consideration of the council of minister any matter on which a decision has been taken by an individual minister. ठीक बात है, ये हो सकता है, अभी हमने पीछे पढ़ा है, एक मिनिस्टर चाहे तो कुछ भी कर दे। ऐसे कुछ सीएम, कई ऐसे सीएम हैं जो पीएम बने हैं, ऐसे छह लोग हैं, जैसे मोरारजी देसाई जी, जैसे चौधरी चरण सिंह जी। अब आपको पता है कि जब ये सीएम थे उस समय बॉम्बे स्टेट के, तो बॉम्बे स्टेट में कितने स्टेट आते थे याद है? और 1952-56 की बात हो रही है, मतलब पहला एसआरसी नहीं आया था, स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन कमीशन, वो वहां का समय की बात हो रही है, तब ये उस समय के सीएम थे और बाद में ये पीएम बने हमारे। मुझे ये बताना कि पीएम का इनका कार्यकाल कब से कब तक था, पीएम टेन्योर, ठीक है, टेन्योर या पीरियड कौन से ईयर से कौन से ईयर तक था? मैं ऐसे ही पूछूंगा, अब सबको बताना पड़ेगा और सब बताएंगे, कोई मिस नहीं करेगा। जो जो सुन रहा है लेक्चर बताते चलो, ये आपकी हिस्ट्री स्ट्रॉन्ग कर रहा है ये पोर्शन। नाउ चौधरी चरण सिंह जी, ये कहां से थे आपको याद है? ये अनडिवाइडेड UP से थे और इनके नाम पे एक यूनिवर्सिटी भी है जो UP में ही है, और किस जगह है वो बताना मुझे। तो ये UP के सीएम थे इस ईयर से इस ईयर तक, और फिर इस ईयर में फिर ये पीएम बने। वो पीएम का वो पीएम बनने का इनका पीरियड बताना मुझको। Now VP Singh ji, VP Singh ji ये हमारे UP से एक और सीएम थे जो बाद में पीएम बने हमारे यहाँ। वीपी सिंह जी ऑफिस में आए थे 1980 से 1982 तक, ठीक है। फिर इनका फिर फिर इनका कार्यकाल क्या हुआ? नाउ पीवी नरसिम्हा राव जी, ये पहले सीएम थे जो साउथ इंडिया से आए थे, ठीक है। अब जब ये सीएम थे अपने आंध्रा के उस समय 1971-73, क्या उस समय तक आंध्रा में कुछ ऐसा हो रहा था जो इंपॉर्टेंट था जिसकी वजह से इनको फिर हम हमने इनको पीएम बनाया, सब कुछ बनाया? इनकी हिस्ट्री आते आते तक इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारा इंडिया का आगे का कंटेक्स्ट। नाउ देवगौड़ा साहब, देवगौड़ा साहब सीएम थे कर्नाटका के, second PM from the south. So CM of Karnataka when he was chosen to lead the united front, united front government in June 1996। फिर इनकी सरकार भी चली गई थी। फिर अभी के हमारे current prime minister, that is prime minister Narendra Modi ji, ये जब सीएम थे चार बार गुजरात के 2001 से 2014 के, और इनका कार्यकाल तो आप बता ही दोगे, इनका कार्यकाल तो अभी करंट चल रहा है इसलिए आसान है बताना। खैर ये तो क्या पूछूंगा, पर पहले के जरूर बताना मुझे, पहले वाले इंपॉर्टेंट है। Now comes a caretaker government. Caretaker माने रखवाली करने वाली, उस समय के लिए जब तक कोई है नहीं। जैसे जब आप ऑफिस में जाओगे अपने, तो जब आप ऑफिस में अपनी पोस्टिंग लोगे ना सरकार सरकार में जाके, तो पता क्या होगा, आपका ट्रांसफर भी हुआ करेगा। आप एक ऑफिस से दूसरे ऑफिस जाओगे, एक जिले से दूसरे जिले आपका ट्रांसफर होगा। तो ऐसे में क्या होगा, आप अपना बंगला वेकेट करोगे, आप अपना बंगला वेकेट करके दूसरे बंगले में जाओगे, आप और आपका परिवार। अब जब दूसरे बंगले में आप पहुंचोगे तो वहां पे जाके आपको पहले कौन मिलेगा, कौन मिलेगा आपको? आपको आपका स्टाफ मिलेगा, आपको उस समय बंगले का रखवाली करने वाला केयर टेकर मिलेगा, जिससे आप पूछोगे कि हाँ भाई यहाँ पहले कौन साहब रहते थे, कि सर अब पहले तो वो साहब रहते थे, अब वो वहां चले गए हैं और उनका सामान थोड़ा सा यहाँ रखा हुआ है, वो अभी परसों तक आके ले जाएंगे यहाँ से, ठीक है। फिर आप बोलोगे कि अच्छा आप केयर टेकर हो यहाँ के, हाँ जी सर, तो एक काम करो मेरा सामान आ चुका है, मेरा सामान लगवाओ यहाँ पे सारा, चलो ठीक है, आप आपका काम हुआ करेगा। तो ऐसे में अब जिस पर्सन से आप ये बात कर रहे हो, जो उस बंगले की रखवाली कर रहा है, जो उस बंगले में लॉन का, घास का, पानी का, बिजली का, सबका ध्यान रख रहा है, सारी चीजें वहां पे हैं कि नहीं, कोई बल्ब बल्ब टूटा है तो सही करवा दो, कोई वहां पे कोई फर्नीचर कोई अगर आ, ऐसे चोट खा गया है, कोई फर्नीचर अगर गल रहा है या जंग लग रही है उसको रिप्लेस कराए, सब कुछ कराए, तो जो काम कर रहा है उसको बोलते हैं हम केयर टेकर।
अब केयर टेकर सरकार कौन सी हुई? केयर टेकर सरकार हुई जब बीच की स्थिति है, कोई ऐसे बीच में अभी आया नहीं है, नई सरकार नहीं आई है, पुरानी सरकार जाने वाली है। तो लेकिन संविधान ने ऐसी कभी केयर टेकर सरकार, सरकार की बात नहीं करी है। संविधान does not contain any provision for caretaker government. अच्छा, फिर कैसे होगा? Only situational arrangement and functional necessity, तब हम जरूरत, तब हमें जरूरत पड़ती है किसी ऐसी केयर टेकर सरकार की। क्या मतलब हुआ इसका? अ केयर टेकर सरकार is a temporary government arrangement. Temporary government मतलब थोड़ी देर के लिए, अंतरिम है ये। फिर that performs some governmental functions, duties and functions in a country until a regular government is elected or formed. साफ बात है, जो अगर कुछ समय के लिए है तो वो सरकार बड़े-बड़े काम तो नहीं करेगी, फिर वो सरकार बस सरकार चलती रहे, नॉर्मल रोज की daily day to day life चलती रहे, सुबह होती रहे शाम होती रहे, तो वो काम करेगी सरकार। अब वही इनके पास, वही इनके पास रोल बचा हुआ है। President asks caretaker government to continue till alternative arrangements are made. यही बोलते हैं राष्ट्रपति जी कि भाई अभी इस समय सरकार नई आई नहीं है, इलेक्शन, इलेक्शन होकर जस्ट खत्म हुआ है, अभी ये लोग सारे एमपी मिलेंगे फिर अपनी सरकार बनाएंगे, या अभी हंग असेंबली है जो भी है, तब तक सरकार आप चलाओ, तब तक आपकी डे टू डे फंक्शनिंग हो रही है वो चलाते रहो। If alternative government can not be formed, अगर नहीं हो सकती immediately, and general elections have to be held, तब उस समय क्या होगा, जो आउटगोइंग काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होंगे may have to hold charge till the conclusion of elections and formation of new government. ये होना पड़ेगा, इनकी, इनकी मजबूरी है। अब ऐसा तो है नहीं कि पांच साल पूरे हुए सबके सब उतर के भग गए, नहीं, अब तो हम जब जीतेंगे तभी आएंगे, तब तो सरकार में कौन है, साउथ ब्लॉक नॉर्थ ब्लॉक में कौन है, सब खाली है, है ही नहीं कोई, सब किसके नाम पे सरकार चले भाई, कौन चला रहा है सरकार। तो ऐसे केस में एक फंक्शनिंग डेमोक्रेसी में हमें कॉन्टिन्यूटी बनी रहे और कभी एकदम अकाल ना पड़ जाए पावर का, पावर का ही अकाल हो गया है, लो कोई आ ही नहीं रहा पावर लेने, तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे, एक टेम्पररी अरेंजमेंट बनाएंगे जिसमें राष्ट्रपति जी बोलेंगे कि हाँ साहब जरा कुछ दिन चलाओ सरकार, जब तक इलेक्शन होकर रिजल्ट नहीं आते हैं और जब तक नई सरकार नहीं आ रही तब तक यहीं, तब तक यहीं डटे रहना, यहीं खड़े रहना। Now caretaker government is meant for only managing the routine activities of the government. Routine activities, कोई नए इनिशिएटिव ना ले डाले ये। ऐसे हमारी तारकंडे कमेटी है, ये तारकंडे साहब इनका नाम है, ये जस्टिस हैं ये हमारे देश के, तो इनके नाम पे कमेटी पड़ी थी एक 74-75 में, और इस कमेटी ने रिकमेंड किए थे कुछ चीजें कि केयरटेकर सरकार क्या-क्या ना कर दे, क्या-क्या नहीं कर दे। इन्होंने बोला कि वो कोई नई पॉलिसी का अनाउंसमेंट ना कर दे। लो जरा पांच दिन की सरकार है, आगे कह गए कि नया आधार कार्ड बनेगा नीले कलर का, ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है। आप केयरटेकर सरकार हो, आपके पास थोड़ा सा काम है, आप आगे नई पॉलिसी का अनाउंसमेंट करके नहीं जा सकते हो कि लाओ जाते जाते एक नया फुलझड़ी और दे जाए इनको, नहीं, वो नहीं हो सकता। प्रॉमिस और स्टार्ट अ न्यू प्रोजेक्ट, ये नहीं कर सकते हैं। अभी तुम्हारी पंद्रह दिन के लिए तुम आए हो यहाँ पे और तुम बोल के चले गए कि साहब गंगा पे एक और डैम बनाएंगे हम, अरे भाई कहाँ समय है तुम पे, तुम पे समय क्या, पैसा है तुम पे, वो भी नहीं है। छोड़ो इन सब चीजों को, तुम रूटीन एक्टिविटी करो, तुम बस ये देखो कि हाँ लोग सुबह ऑफिस में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, फाइलें आ रही हैं कि नहीं आ रही टाइम पे, बस इतना करना है। नाउ ग्रांट अलाउंस और लोन सैलरी इंक्रीजेस, लो जाते जाते ग्रांट ही दे गए, किसको दे गए, किसी कंपनी को लोन दे दिया, किसी स्टेट को एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा ग्रांट दे दिए, या सबकी सैलरी बढ़ा गए जाते जाते, या कम कर गए, जो भी हो। तो कम तो पता नहीं कर सकते होंगे, पर ज्यादा नहीं कर सकते। सरकार आने वाली सरकार की तो हेडेक हो जाएगा, यार ले ये क्या करके चले गए, अब इसे संभालो फिर दोबारा से। Now it can not hold official functions attended by ministers, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे इन्फ्लुएंस हो जाते हैं बहुत सारी, बहुत सारे नए नए पॉलिसीज कि आप बिल्कुल दस पंद्रह दिन की सरकार हो यार, जाते जाते आप जाने वाले थे, आपने क्या किया, आपने सरकारी फंक्शन करा डाले, आपने एनआरआई दिवस मना लिया। अबे कैसे एनआरआई दिवस तुम मना रहे हो, तुम्हारे पास मैंडेट नहीं है, तुम जाने वाली स्थिति में हो, तुम्हारे दोनों पैर तुम्हारे बाहर है सरकार के एकदम दरवाजे से, और तुम यहाँ के पूरे ने, पूरा नेतागिरी करके चले गए। नहीं, ये नहीं हो सकता। नाउ एक चीज और है, जब सेवेंटी नाइन में जो प्राइम जो, जो भाई जो हमारे प्रेसिडेंट थे that is N Sanjiva Reddy ji, तो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने पहली बार लोकसभा को भंग करते हुए एक कम्युनिके जारी किया। कम्युनिके माने सर्कुलर, एक मेरा कम्युनिकेशन हुआ है मेरे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के साथ और मेरे प्रेसिडेंट और मेरे पीएम के साथ। तो मतलब ये प्रेसिडेंट साहब हैं, इनका अपना मंत्रिदल था, जो, जो, जो उनका मंत्रिमंडल था और जो पीएम था, तो इन सबने बैठ के जो विचार विमर्श किया है, जो, जो रिटर्न में एक दूसरे से लेटर में जो बातें हुई हैं, इन्होंने उसको सर्कुलेट कर दिया है। इन्होंने उसको, उन्होंने, उन्होंने उस कम्युनिके को, इन्होंने उस कम्युनिकेशन को सर्कुलेट कर दिया जनता में। इन्होंने क्या बोला कि हाँ, elections will be peaceful, free and fair, जो आगे होने वाले हैं, क्योंकि लोकसभा भंग हो चुकी है, हम लोकसभा को, मैं लोकसभा को भंग कर रहा हूं, पर इसके साथ ही मैं कुछ कुछ बातें लिख के दे रहा हूं। क्या क्या, ये इलेक्शंस होंगे शांति से, सही होंगे, अच्छे होंगे, कोई, कोई चिंता की बात नहीं है। Government will not take decisions during this period which sets new policies or involve new spending of a significant order or constitute measures of administrative or executive decisions. मतलब जो सरकार है इस समय, जो केयरटेकर सरकार है, जो अरेंजमेंट की सरकार है जरा सी, उसके पास कोई ऐसा उप-, कोई ऐसी उसके पास च-, वो चाहते नहीं है कि वो कोई नए नए डिसीजन ले डाले और इतनी कोई नई पॉलिसी का बयान जाके दे दे जनता में, अरे नई पॉलिसी आने वाली चिंता मत करो अभी आ जाती है। नहीं, नहीं हो सकता। और कोई ऐसी नई स्पेंडिंग नहीं खर्च कर सकती एक्स्ट्रा से कि अलग से वो ये नहीं बोले कि पंद्रह दिन की सरकार के लाओ तीन हजार करोड़ की एक हम नई जगह बनाएंगे, नया शहर बनाने वाले हैं, ये नहीं कर सकती है। तो ये करने के लिए वो सरकार ऑथराइज नहीं है। दूसरा, अगर कोई अर्जेंट नेचर का काम आ गया है, बहुत ही अर्जेंट नेचर, मतलब माना जा रहा है कि भाई ये तो बहुत जरूरी था, क्या करें, था जरूरी तो था। अब work of an urgent nature involving the national interest will not be held up, नहीं होगा, ठीक है, कोई बात नहीं, आएगी सरकार देख लेगी अपने आप, डोंट वरी, हम कोई बात नहीं, जाने दो उसको। फिर इसके बाद आ रहा है कलकत्ता हाई कोर्ट का एक ऑर्डर जिसमें इन्होंने बोला कि दिसंबर 79 में इन्होंने बोला था, मोरारजी देसाई जी की सरकार के अराउंड इन्होंने बोला था कि देखो there is no mention of a caretaker government. अच्छा ठीक है, as such in our constitution. Now अगर if an extraordinary situation calls for a caretaker government, prime minister and the council of ministers, ये जितने थे अभी तक के, in such a situation should carry on day to day administration in office. यही जो लोग हैं अभी के अभी, यही इन्हीं के पास जिम्मेदारी है कि ये काम करते चलेंगे जब तक कि अगली सरकार नहीं आ जा रही है। अब लेकिन हम समझ रहे हैं जो केयर टेकर सरकार होती है, केयर टेकर पीएम होता है, वो कॉन्स्ट्रेंड होते हैं, मतलब वो बंधे हुए होते हैं, कॉन्स्ट्रेंड होते हैं। क्यों क्यों बंधे हुए होते हैं वो? वो इसलिए बंधे होते हैं क्योंकि पार्लियामेंट नहीं है। पार्लियामेंट जो अकाउंटेबिलिटी की नजर रखती है इनके ऊपर, पीएम के ऊपर, लोकसभा, लोकसभा जो है भंग हो चुकी है, नई लोकसभा आने वाली है, और इस समय जो सरकार है वो किसी को अकाउंटेबल नहीं है। भाई लोकसभा सरकार, भाई लोकसभा सरकार सवाल पूछती है, लोकसभा कहती है क्या बेटा कहां खर्चा कर रहे हो, या क्यों खर्चा कर रहे हो, या क्यों ये काम नहीं कर रहे हो। तो ऐसे केस में राष्ट्र, ऐसे केस में पीएम जो है वो खुद ही बंधे हुए हैं, वो खुद ही ज्यादा काम नहीं कर सकते, क्योंकि किससे कराएं, किससे पूछें, बताने वाली तो लोकसभा थी, वो तो है ही नहीं हमारे पास। नाउ दूसरा, government does not abuse its position to gain electoral advantage. हो ही नहीं सकता है, कोई नया काम आप कर नहीं सकते हो, कोई नया कोई फरमान नहीं ला सकते, कोई नई पॉलिसी नहीं बता सकते, कुछ भी नया आप नहीं कर सकते हो। तो आप अपने इलेक्टोरल एडवांटेज के लिए, अपने चुनावी एडवांटेज के लिए आप पोजीशन को यूज नहीं कर सकते हो, इसीलिए आप ब्लॉक्ड हो, बंधे हुए हो, जो केयर टेकर Prime Minister होता है। यहां पे ये हमारा प्यारा सा चैप्टर खत्म होता है, that is the prime minister. Now we'll get back to questions. Questions इसके बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं। अब एक एक करके क्वेश्चनों पे चलते हैं और आसान आसान क्वेश्चन है, अपने आप आप बताओगे, मैं नहीं बताऊंगा। अब देखो पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन ये है कि इन स्टेटमेंट को सुनो पहले, क्या है स्टेटमेंट। स्टेटमेंट कह रहा है the forty fourth amendment act, that is 1978, ठीक है, to the constitution of India introduce an article placing the election of the prime minister beyond judicial review. सही लग रहा है? सही है क्या? रॉन्ग। ओके, नो, फोर्टी सेकेंड था, थर्टी नाइन्थ था वो। This was thirty ninth by the way, जिसने बोला था कि पीएम, वाइस प्रेसिडेंट, ये भी प्रेसिडेंट, स्पीकर, इनके इलेक्शन को कभी भी सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट नहीं सुनेगी, इनके इलेक्शन को कभी भी कोई किसी कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जाएगा। वो थर्टी नाइन्थ अमेंडमेंट था, फोर्टी फोर्थ नहीं था। ऑल्सो सेकंड सुनो, Supreme Court of India struck down the ninety ninth amendment to the constitution of India as being the violative of independence of judiciary. ये सही है यार, ये तो सही है। आपको याद है नाइनटी नाइन भाई नाइनटी नाइन अमेंडमेंट क्या था? नाइनटी नाइन अमेंडमेंट कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट था जिससे पूरा का पूरा जुडिशरी का स्ट्रक्चर हिलने वाला था और वो जुडिशरी का स्ट्रक्चर बन नहीं पाया, वो सॉरी वो फिर अमेंडमेंट जो है वो एक्ट वो चल नहीं पाया, तो वो उसको हटा दिया गया उस पूरे एक्ट को ही। अब सुप्रीम कोर्ट ने नलिफाई कर दिया। ये स्टेटमेंट सही है। That is which of the following statements given above is are correct. हमने देख लिया करेक्ट पूछा है तो करेक्ट माने answer is only 2। Okay, next question is दो स्टेटमेंट देखो इनमें। The executive power of the Union of India is vested in the Prime Minister. ये तो स्टेटमेंट सुनी सुनी लग रही है यार, स्टेटमेंट सही है क्या? ये हमने एक क्लास में पीछे हमने देखा भी है। ये स्टेटमेंट है गलत, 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 एकदम गलत। जो एग्जीक्यूटिव पावर होती है it is vested in the, in the president, राष्ट्रपति के नाम में होती है सारी power. Now second statement, the Prime Minister is the ex officio chairman. Ex officio means by the virtue of the office of. तो PM is the ex officio chairman of the, of the Civil Services Board. Is that so? क्या लगता है, ये सही है स्टेटमेंट? ये स्टेटमेंट भी गलत, एकदम गलत। और अगर ये दोनों स्टेटमेंट गलत हैं तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है? कोई भी नहीं, कोई भी सही नहीं है। नाउ आपको पता है सीएसबी का चेयरमैन कौन होता है? एक्स ऑफिशियो चेयरमैन कौन होता है? आपका सपना, आपका फाइनल सपना वो है, आपकी हाईएस्ट पोजीशन आपके सपने की वो होता है। अब कौन हुआ बताना मुझे जरा। Now consider the following statements. फिर स्टेटमेंट सुनो इनकी। अब स्टेटमेंट ये कह रहे हैं, the president shall make rules for the more convenient transition of the, uh, sorry, transaction of the business of the government of India. अभी तो सही लग रही है स्टेटमेंट, बिल्कुल सही है। And for the allocation among ministers of the said business. Correct, एकदम सही। राष्ट्रपति जी ही रूल बनवाते हैं, राष्ट्रपति जी ही रूल ये मैं लिखवाते हैं कैसे बिजनेस होगा सरकार का, कौन सी मिनिस्ट्री कौन सी एलोकेट किसको कर रहे हो आप लोग, कौन सा बिजनेस किसको दे रहे हो। होता पी-, होता पीएम के कहने पे है, पर राष्ट्रपति रूल्स बनवाते हैं, ठीक है। All executive actions of the government of India shall be expressed to be taken in the name of the Prime Minister. है क्या सारे सरकार के जितने नियम कायदे होते हैं, एग्जीक्यूटिव एक्शन होते हैं, क्या वो पीएम के नाम पे लिए जाते हैं? हैं ऐसा है क्या? गलत। ऑप्शन इज वन ओनली। इसने पूछा है सही आंसर कौन सा है, सही स्टेटमेंट कौन सी है, हमने बता दिया सही स्टेटमेंट है ओनली वन। नाउ अगले पे आते हैं, एक और है, फिर स्टेटमेंट देखो इनकी, ये कह रहे हैं the council of ministers in the centre shall be collectively responsible, सही लग रहा है, टू द पार्लियामेंट। हैं, ट्विस्ट देख रहे हो, ट्विस्ट है आखिरी वर्ड पे, आखिरी वर्ड पे ट्विस्ट हो गया है। क्या स्टेटमेंट सही है ये? No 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 no. Council of ministers in the centre is collectively responsible to dash dash, पता ना मुझे क्या है। अब अगर वन स्टेटमेंट गलत है तो यहां कौन सा दिख रहा है ऑप्शन? वन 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 तो यहां है, और पूछा हमसे सही वाला आंसर है, मतलब हमें दिख रहा है प्रॉपरली वन तो गलत हो चुका है, क्योंकि council of ministers collective responsible होते हैं पार्लियामेंट को नहीं, डैश डैश को। अब वो डैश डैश क्या है आप बताओगे। तो the union minister shall hold the office during the pleasure of the president of India, correct, एकदम correct. Prime minister shall communicate to the president about the proposal for legislation, एकदम करेक्ट। तो आंसर इज 2 एंड 3, ऑप्शन बी, एकदम सही।
नाउ एक और क्वेश्चन, इनका क्वेश्चन आया कि Prime Minister of India at the time of his appointment क्या होगा इनके साथ? He need not necessarily be, मतलब जरूरी नहीं है कि वो मेंबर हो किसी एक हाउस के of the parliament, but must become a member, वो मेंबर बन जाएँ of one of the houses within 6 months. Correct, सही बात है, स्टेटमेंट सही है, एकदम सही है। अब मुझे इसमें से आंसर मिल चुका है कि आंसर ए है, पर क्या हम बाकी स्टेटमेंट और देखें? हाँ भाई देख लो, सुन लो। Now he need not necessarily be a member of one of the house of parliament but must become a member of the Lok Sabha within 6 months. No, either house of the parliament चलेगा, किसी भी हाउस का हो चल जाएगा। स्टेटमेंट गलत हो चुकी है ये, गलत गलत। PM must be a member of one of the houses of the parliament. है, है? अगर स्टेटमेंट ए सही है तो बी, बी का क्या हुआ? तो बी का स्टेटमेंट सी का फर्क बस इतना है कि ये कहना चाह रहा है Prime Minister of India at the time of his appointment, जब अपॉइंटमेंट होना होगा, जरूरी नहीं है कि वो समय मेंबर हो हाउस के, 6 महीने के अंदर वो मेंबर बन जाएँ, डोंट वरी, नो प्रॉब्लम। कल को राष्ट्रपति जी मुझसे बोले कि तुम बनोगे पीएम, मैं कहूँगा सर मैं तो पढ़ा रहा था क्लास, कहेंगे हाँ नहीं, नहीं पीएम बनो पहले जल्दी आके। मैंने कहा अच्छा ठीक है, फिर मुझे मेंबरशिप हाँ ले लेना 6 महीने में, हमारे मंत्रिमंडल ने बताया कि तुम्हें बनना चाहिए पीएम। मैंने कहा अच्छा ठीक है मैं बन जाऊँगा। तो मुझे 6 महीने के अंदर फिर चाहिए मेंबरशिप किसी भी हाउस की। Now he must be member of the Lok Sabha, गलत, एकदम गलत, जरूरी नहीं है। तो भाई राज्यसभा से हमारे एमपी, भाई हमारे Prime Minister आए हैं कई बार, तो ये भी गलत, ये भी गलत। Answer is A, correct answer. Now एक और क्वेश्चन, जब एनुअल यूनियन बजट प्रेजेंट किया जाता है, is not passed by the Lok Sabha, is not passed by the Lok Sabha. अब budget, it's a money bill, money bill, ओ बाप रे बाप, मतलब ये बड़ी चीज है। जब पार्लियामेंट चैप्टर आएगा आपको मनी बिल की हैसियत बताऊँगा मैं क्या होती है। मनी बिल बहुत बड़ी चीज हो गई। अगर मनी बिल आया और लोकसभा से पास नहीं हुआ तो budget is modified and presented again. No no bro, absolutely not. The budget is referred to the Rajya Sabha for suggestions. No, absolutely not. The Union Finance Minister is asked to resign. No, the whole ministry resigns. The Prime Minister submits the resignation of the Council of Ministers. खत्म, टाटा बाय बाय। अगर मनी बिल फेल हो गया यूनियन बजट में, यूनियन बजट आया लोकसभा में, लोकसभा में फाइनेंस मिनिस्ट्री ने पेश किया हमारे स्टेट, इसे बोलते हैं स्टेटमेंट ऑफ स्टेटमेंट, स्टेटमेंट मतलब पर्ची, पूरी ब्यौरा, स्टेटमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर, एक्सपेंडिचर खर्चा, और इसके अलावा एक्सपेंडिचर एंड रिसीट्स कि हम क्या क्या करेंगे, कहां कहां से कमाएँगे। याद है जब आपका जब बजट आता है तो आपके फादर बैठते हैं टीवी पे, पूरा सुनते हैं क्या टैक्स बढ़ा, क्या टैक्स कम हुआ, क्या कुछ रिबेट मिली, कुछ हालत, कुछ सुधार हुआ। तो अगर ये बजट जो होता है, जो जिसका मतलब होता है statement of expenditure and receipts, कि भाई इतना हम खर्चा करेंगे, इतना हम कमाएँगे। अगर ये मनी बिल फेल हो गया लोकसभा में, दैट मींस ओवर, डन, खत्म, टाटा।
इसका मतलब Prime Minister submits the resignation of the Council of Ministers. हो गया, ओवर, सरकार गई, मनी बिल फेल हुआ लोकसभा में, डन, आप गए, आपका लोकसभा में कॉन्फिडेंस नहीं रहा, लोकसभा का आपके ऊपर। यहां पे हमारे पीवाईक्यू खत्म होते हैं प्रीलिम्स के, और ये क्वेश्चन है मेंस का, 14 का क्वेश्चन है, simple question. The size of the cabinet, size of the cabinet should be as big as governmental work justifies and as big as the Prime Minister can manage as a team. ठीक है, कैबिनेट का साइज इतना should be as big as the as the governmental work. Government का वर्क बहुत होता है, बहुत बड़े बड़े वर्क होते हैं। अब ये जस्टिफाई करता है as big as a Prime Minister can manage as a team. तो how far the efficacy of a government then is inversely related to the size of the cabinet. मतलब एफिशिएंसी पूछ रहे हैं ये आपसे, ये पूछना चाह रहे हैं जो एफिकेसी है, efficacy is proportional to, inversely proportional to the size of the cabinet, cabinet size, ये कहना चाह रहे हैं। अगर क्या कैबिनेट साइज बढ़ेगा तो क्या काम अच्छे से होगा या कम होगा, ये तरीके से आपसे पूछा गया है कि आप डिस्कस करो हमसे। तो ये मेंस का क्वेश्चन है। यहां के बाद हमारे क्वेश्चन खत्म हो रहे हैं और हम पहुंच रहे हैं चैप्टर के आखिरी में। ठीक है, आपके यहां चैप्टर खत्म हो रहा है और मिलते हैं अगली क्लास में। Till then stay safe, stay safe, stay healthy, good luck.